Hi guys, good evening, welcome to Unacademy. कैसे हैं सब बच्चे? मेरा नाम है Seep Pahuja and I am biology educator in NEET UG category. आज सबको दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है? यस, हाँ जी, गुड इवनिंग बेटा जी, गुड इवनिंग। कैसे हैं सब बच्चे? सो यस, आज बेटा जी हमने कंप्लीट करना है excretory products and elimination. हम लोग तैयारी कर रहे हैं neet 2024 एंड neet 2025 की। neet एक ऐसा एग्जाम है जो कि डॉक्टर बनने के लिए दिया जाता है, जिसमें आपको एमबीबीएस करना होता है। एमबीबीएस में एडमिशन लेने के लिए neet का एग्जाम देना पड़ता है एंड neet के एग्जाम में बायो सबसे ज्यादा वेटेज लेता है। 50% of the NEET exam is covered by biology and उस 50% में से अराउंड 40% बेटा जी 11th क्लास में से आता है। उस 11th क्लास में से जो 40 नंबर का पेपर बनता है वो ह्यूमन फिजियोलॉजी यूनिट से बनता है। ह्यूमन फिजियोलॉजी यानी कि ह्यूमंस में जितने भी सिस्टम्स प्रेजेंट है, digestive system, respiratory system, excretory system, reproductive system, endocrine system, nervous system, muscular system, ये सारे सिस्टम बेटा हम इसमें शुरू किया था। ब्रीदिंग कंप्लीट हो गया, बॉडी फ्लूइड्स कंप्लीट हो गया एंड अब हम बात कर रहे हैं excretory products and their elimination की। कल हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया था एंड आपको पता है कल हमने बेसिक एनाटॉमी कर ली है। एनाटॉमी का मतलब है हमने पूरा स्ट्रक्चर देख लिया है किडनी का। किडनी का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन भी देखा। लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन में हमने देखा कि एक्चुअल में जो यूरिन बनाने का काम है वो कौन कर रहा है, वो कर रही है हमारी यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल, दैट इज नेफ्रॉन। फिर हमने नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर भी देखा है ना, फिर हमने नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर भी देखा। <coughs> एक मिनट रुकिए, कोई लैग शैग तो नहीं है ना? एक मिनट, लेट मी, हाँ नहीं है, ठीक। फिर हमने नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर भी देखा and then we ended up with types of nephron, जिसमें कॉर्टिकल नेफ्रॉन एंड आपके जे एम नेफ्रॉन हम कर चुके हैं। क्या सबको कल तक का समझ आ गया था? कोई लैग नहीं है यार, no there is no lag at all. क्या सबको कल तक का समझ आ गया? बताना जरा एक बारी सेशन को लाइक करके बता दो। Yes, come on, fastly like the session and tell me. हाँ जी, इस संडे ब्रीदिंग सर्कुलर, यस, इस संडे टेस्ट सीरीज है। अगर आप कहते हो तो मैं संडे की जगह मंडे भी करा सकती हूँ। आप मुझे बताइए कहीं संडे को आपके ज्यादा टेस्ट तो नहीं है कि टेस्ट सीरीज मुश्किल हो जाए करना। We can you know alter the date, but most probably इसको संडे को ही रखेंगे। अपना पेट टाइम है 12 बजे संडे, ठीक है, 12 बजे। हाँ, Sunday is the best time. Link कहाँ पर आएगा? लिंक बेटा मेरे टेलीग्राम पर आएगा। कहाँ पर आएगा? टेलीग्राम पर आएगा। Let me just call out.
हाँ जी, करें, शुरू करें। चलिए, तो कल हमने डिटेल स्ट्रक्चर देख लिया था, कोई होमवर्क तो नहीं दिया था। हाँ जी, तो ये मेरा डिटेल स्ट्रक्चर था जिसमें मैंने बात की थी about two parts, major two parts. पहला पार्ट था मेरा रीनल ट्यूब्यूल, दूसरा पार्ट क्या था बेटा जी आपका ग्लोमेरुलस, ठीक है। इस रीनल ट्यूब्यूल में मैंने देखा पहले बोमेन्स कैप्सूल है, फिर पीसीटी है, फिर ये U shape loop of Henle है, फिर बेटा जी डीसीटी है, that is distal convoluted tubule, and then last में आपके पास क्या प्रेजेंट है, कलेक्टिंग डक्ट, जो कि किसी का भी पार्ट नहीं है, किसी भी नेफ्रॉन का पार्ट नहीं है, because it is shared by many nephrons. फिर हमने देखा कि एक्चुअल में फिल्टर क्या हो रहा है, फिल्टर हमने ब्लड को करना है, ब्लड में से रिमूव क्या करना है, नाइट्रोजनस वेस्ट रिमूव करना है। ये कहां से एंट्री मारता है, एफरेंट आर्टेरियोल से। एफरेंट आर्टेरियोल के बाद गया कैपिलरी नेटवर्क ग्लोमेरुलस, फिर आया इफरेंट आर्टेरियोल और फिर से कैपिलरी नेटवर्क। तो आप जरा ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए बेटा जी, कैपिलरी नेटवर्क कितनी बारी आ रहा है। जनरली क्या होता है, जनरली होता है कि आर्टरी आई, आर्टरी कैपिलरी बनाई, कैपिलरी से फिर वेन बना। जनरली ऐसे ही होता है ना, artery arteriole capillary venule and then vein. यहां पर सीन अलग है, यहां पर देखिए आर्टरी आई, आर्टरी ने आर्टीरियोल बनाया, आर्टीरियोल ने कैपिलरी बनाई, यहां तक बिल्कुल मामला सेम है। कैपिलरी के बाद वेन्यूल होनी चाहिए थी, लेकिन यहां पर कैपिलरी के बाद एक और आर्टीरियोल है, फिर एक और कैपिलरी है। सो, यहां पर आर्टरी और वेन के बीच में दो कैपिलरी नेटवर्क हैं। जनरली एक कैपिलरी नेटवर्क हमने देखा है, लेकिन किडनी में आर्टरी और वेन के बीच में देखो, आर्टरी यहाँ है, वेन यहाँ है, इनके बीच में दो कैपिलरी नेटवर्क है, एक कैपिलरी नेटवर्क नहीं है, ठीक है, एक कैपिलरी नेटवर्क नहीं है। तो यहां तक हमने कल कर लिया था, आज हम सीधा चलते हैं towards juxta glomerular apparatus. Ready है जेएम अपरेटस के लिए सब बच्चे? जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस, जक्स्टा मतलब एक तरीके से जंक्शन ले सकते हो, ग्लोमेरुलर अपरेटस। यहां देखो इसी डायग्राम में मैं आपको हाईलाइट करके दिखाती हूँ। You know that this is part of DCT, focus करना, ये किसका हिस्सा है, डीसीटी का हिस्सा है। ये क्या है, बोमेन्स कैप्सूल है। ये क्या है, ग्लोमेरुलस है, मानते हो ये क्या है, ग्लोमेरुलस है। अब ये जो पूरा हिस्सा बन रहा है, this is called as juxta glomerular apparatus. हम इसको यूज करेंगे जब हम रास मैकेनिज्म पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए आप इसको देखिए कि होता क्या है। जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस में मैं एक बोमेन्स कैप्सूल बनाऊंगी, एफरेंट आर्टेरियोल बनाऊंगी, इफरेंट आर्टेरियोल बनाऊंगी, ग्लोमेरुलस बनाऊंगी और इसकी बहुत ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में बेटा डीसीटी प्रेजेंट है। जनरली आप जो डायग्राम देखते हैं नेफ्रॉन का, वो ऐसे देखते हैं, लेकिन आप देखेंगे मैंने नेफ्रॉन का जो फेस है, बोमेन्स कैप्सूल का फेस है, इस तरीके से बनाया। Why? Because they are present like this only. Bowman's capsule के बहुत नजदीक डीसीटी प्रेजेंट होता है और फिल्ट्रेट को कंट्रोल करता है, ठीक है। चलो, तो ये है मेरा जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस। ये क्या है, Bowman's capsule, let us label, आ जाओ मेरे साथ साथ। ये क्या है, बोमैन्स कैप्सूल, ठीक है। बोमैन्स कैप्सूल में एंट्री कौन मार रहा है? एफरेंट आर्टेरियोल। कौन मार रहा है? एफरेंट आर्टेरियोल। एग्जिट कौन मार रहा है? इफरेंट आर्टेरियोल, इफरेंट आर्टेरियोल, ठीक है। बीच में इसने कौन सा नेटवर्क बनाया? ग्लोमेरुलस। और ये क्या बनाया है मैंने? डीसीटी। उसी डायग्राम में दिखाया ना, डीसीटी कितनी ज्यादा नजदीक प्रेजेंट है बोमैन्स कैप्सूल के, ग्लोमेरुलस के, ठीक है। अब बेटा एफरेंट सेल्स है, स्मूथ मसल के सेल हैं, वो मॉडिफाई हो जाते हैं। एफरेंट आर्टेरियोल के स्मूथ मसल्स के सेल मॉडिफाई होकर बना लेते हैं जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स। क्या बोलते हैं? जेजी सेल्स। किस, कौन मॉडिफाई हुआ? एफरेंट आर्टेरियोल के कौन से सेल मॉडिफाई हुए? मस्कुलर सेल मॉडिफाई हुए एंड इन्होंने क्या बना लिया? जेजी सेल्स बना लिया। ये जेजी सेल, ये जेजी सेल एक तरीके के एंडोक्राइन सेल्स हैं, मतलब ये क्या रिलीज करेंगे? हार्मोन। अभी बात करते हैं कौन सा। तो एक तो बन गया मेरा जेजी सेल। क्या ये जेजी सेल इधर प्रेजेंट नहीं है? हाँ इधर भी होते हैं, लेकिन इफरेंट पर इनका नंबर क्या होता है? कम होता है, ठीक। अब ये मेरा डीसीटी था, डीसीटी में भी ये स्पेशल टाइप के सेल दिखाई दे रहे हैं। इन सेल्स को हम लोग बोलते हैं मैक्युला डेंसा। क्या बोलते हैं? Macula densa. ये मैक्युला डेंसा करता क्या है? गड़बड़ को सेंस करता है, सेंसर लगा हुआ है इसके अंदर। इधर आ जाओ, ये मान लो मैं इधर बना रही हूँ मैक्युला डेंसा, यहां कहीं प्रेजेंट होगा, दिख रहा है? सिर्फ इतने हिस्से को देखो, जेजी एपरेटस को देखो, ये मैक्युला डेंसा है। देखो जो भी ब्लड यहां आया वो फिल्टर होके इसमें घुस जाएगा। अब उसका नाम ब्लड नहीं है, अब उसका नाम क्या है? फिल्टरेट है। क्या है इसका नाम? फिल्टरेट है। ये फिल्टरेट पहुंचता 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 अल्टीमेटली डीसीटी में आएगा। अगर मान लो फिल्टरेट में गड़बड़ी है, गड़बड़ जैसे कि पानी ज्यादा या पानी कम, गड़बड़ जैसे कि सॉल्ट ज्यादा या सॉल्ट कम, कैसे भी गड़बड़ हो सकती है ना। अब अगर बेटा जी यहां पर गड़बड़ी है, अगर यहां पर गड़बड़ है तो इस गड़बड़ को ठीक कौन करेगा? इस गड़बड़ को सेंस कौन करेगा? मैक्युला डेंसा के सेल। ये लोग सेंस कर लेते हैं। सेंस करके इंफॉर्मेशन किसको देते हैं? जेजी सेल्स को देते हैं। जेजी सेल उसके रिस्पॉन्स में हार्मोन रिलीज करता है। मतलब ये जो फिल्ट्रेट यहां पहुंचा है, अगर इसमें निकली गड़बड़ी, it will be sensed by these cells. तो ये वाले सेल्स कौन से हुए? ये वाले सेल्स बेटा कौन से हुए? सेंसर सेल्स हुए, ठीक है। तो लिख सकते हैं ये कैसे सेल्स हैं? सेंसर सेल्स हैं। ये लोग गड़बड़ी पहचान लेते हैं। गड़बड़ी जैसे कि क्या फिल्ट्रेट का अमाउंट कम है, क्या फिल्ट्रेट का अमाउंट ज्यादा है, क्या पानी का अमाउंट कम है, पानी का अमाउंट ज्यादा है, एंड अल्टीमेटली सेंस करके किसको भेजते हैं? जेजी को। जेजी एक एंडोक्राइन सेल्स है, तो ये एक हार्मोन रिलीज करेगा। हार्मोन का नाम है रेनिन। क्या रिलीज करेगा? रेनिन। एंड ये सारी इंफॉर्मेशन हम लोग यूज करेंगे रास मैकेनिज्म में। कहां पर यूज करेंगे बेटा? रास मैकेनिज्म में। इज दिस क्लियर? बेटा जितने बच्चे बैठे हैं उतनी अटेंडेंस तो नहीं लगी है अभी, तो पहले आगे बढ़ने से पहले फटाफट से अटेंडेंस लगा दीजिए। अटेंडेंस का मतलब है लाइक कर दो फटाफट से। Yes, come on, fastly like the session.
Fastly like the session. हाँ जी, fastly like the session. Yes, fastly like the session बेटा जी। कर दिया सबने? कर दिया, चलो आ जाओ। तो ये जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस हम थोड़ी देर में यूज करेंगे जब हम हार्मोन्स के बारे में बात करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन। ठीक है, मान लीजिए ये क्या है, efferent arteriole, this is efferent arteriole. क्या मैं एफरेंट आर्टेरियोल को ए ए लिख दूं? यस। क्या मैं एफरेंट आर्टेरियोल को ए ए लिख दूं? तो एफरेंट आर्टेरियोल को क्या लिखूंगी? एफरेंट आर्टेरियोल को मैं लिख दूंगी ई ए। यस, ये क्या हो जाएगा मेरा इफरेंट आर्टेरियोल। तो एफरेंट आर्टेरियोल अंदर एंट्री मारता है, क्या बनाता है? ग्लोमेरुलस, एंड यहां से निकलता है इफरेंट आर्टेरियोल। ये इफरेंट आर्टेरियोल अल्टीमेटली जाकर पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज बना लेगा। क्या बना लेगा? पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज बना लेगा। ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरी सिंप्लीफिकेशन के लिए मैंने यहां पर स्ट्रेट लिख दी है, बिल्कुल स्ट्रेट बना दिया सिंप्लीफिकेशन के लिए। वैसे बहुत बड़ा नेटवर्क जंजाल टाइप है, बट मैंने स्ट्रेट बना दिया है। अब यहां पर ध्यान देना, यूरिन फॉर्मेशन हमेशा तीन स्टेप्स में होता है। Step number one is glomerular filtration, glomerular filtration. Step number two is going to be <coughs> tubular secretion, tubular reabsorption, and step number three is going to be tubular secretion. पहले तो लोकेशन समझते हैं इनके नाम से। जिसके नाम में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, मतलब फिल्ट्रेशन कहां पर हो रही है? ग्लोमेरुलस में। देन नाम में ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन, मतलब रीअब्जॉर्प्शन कहां पर हो रही है? रीनल ट्यूब्यूल में। रीनल ट्यूब्यूल ये है, PCT, DCT, loop of Henle, ये सारा क्या है? Renal tubule. देन इसके नाम में ट्यूबुलर सिक्रीशन, मतलब सिक्रीशन कहां पर हो रही है? रीनल ट्यूब्यूल में हो रही है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन की। ब्लड आया, ब्लड बेटा जी इस कैपिलरी नेटवर्क के द्वारा फिल्टर होकर पहुंच जाता है कैप्सूल के अंदर, यहां पहुंच जाता है। This is step number one. इसको हम क्या बोलते हैं? Step number one, glomerular filtration. अब उसका नाम क्या ब्लड रख सकते हैं? नहीं। अब इसका नाम क्या रखेंगे? अब यहां पर नाम रख देंगे जीएफ। अब जीएफ से बेटा एक ही नहीं आता है, GF is not always girlfriend, it is glomerular, glomerular filtration. क्या होता है? Glomerular filtration, filtrate, glomerular filtrate.
यस, ठीक है, तो अब इसका नाम ब्लड नहीं है, अब इसका नाम है जीएफ। ठीक है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट यहां पर पहुंच चुका है। अब गलतियां भी तो हो सकती हैं। कई बारी क्या होता है कि बहुत सारा हिस्सा ब्लड का ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है, एक्स्ट्रा पानी आ जाता है, सॉल्ट आ जाते हैं, कुछ फायदे की चीजें भी चली जाती हैं, गलती से ग्लूकोज चला गया, गलती से अमाइनो एसिड चला गया। अब जो गलती से सामान यहां पर चला गया जो मुझे बॉडी में दोबारा सेव करना है, तो यार उस सामान को मैं वापस ले लूंगी। यस, इस वापस लेने के प्रोसेस को हम बोलते हैं step number two, that is tubular reabsorption. यानी कि all the useful substance which has to be taken back from the glomerular filtrate will be reabsorbed. उसको हम वापस ले लेंगे क्योंकि हर चीज यूरिन बना के नहीं बहाई जा सकती है। ठीक है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट तो बेटा एक दिन में 180 लीटर बनता है। क्या 180 लीटर यूरिन आता है? नहीं, यूरिन तो दिन में 1.5 लीटर, 1.5, 1 लीटर इतना यूरिन रिलीज होता है। तो सारा का सारा तो नहीं बहा सकते हैं, वापस लेना पड़ेगा। मेजर परसेंट तो हम वापस ही ले लेते हैं। वापस लेने के प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं रीएब्जॉर्प्शन। अब क्या होता है, ब्लड में sometimes the pH gets disturbed, कई बारी H प्लस आयन ज्यादा हो जाते हैं, पोटेशियम आयन ज्यादा हो जाते हैं। ये सारा सामान ब्लड में से जो उसकी पीएच डिस्टर्ब कर रहा होता है उसको यूरिन में बहा देंगे। यानी कि ब्लड की पीएच को मेंटेन करने के लिए व्हाटएवर डिस्टर्बेंसेस वर हैपनिंग, कि ब्लड में H पॉजिटिव ज्यादा था, K पॉजिटिव ज्यादा था, HCO3 नेगेटिव ज्यादा था, तो सारा फालतू सामान ब्लड का यूरिन में दे देंगे। This is going to be step number three, जिसको हम बोलते हैं ट्यूबुलर सिक्रीशन। तो तीन स्टेप्स हो गए यूरिन फॉर्मेशन में। पहला क्या हो गया? फिल्ट्रेशन। दूसरा क्या हो गया? रीअब्जॉर्प्शन। तीसरा क्या हो गया बेटा? सिक्रीशन। अब हम शुरू करते हैं कहां से? यस, कहां से शुरू करेंगे? We will start with the step number one, GF, glomerular filtration. Glomerular filtration, ठीक है, मतलब ग्लोमेरुलस में फिल्टर हो रही हैं चीजें। यस, फटाफट से छोटा सा बना लेते हैं। This is my Bowman's capsule, this is going to be glomerulus, afferent arteriole, efferent arteriole. अब बहुत ध्यान से देखना, this is AA, this is EA. Yes, glomerular filtration बेटा जी एक वो स्टेप है जिसमें यहां का ब्लड फिल्टर होके आगे जा रहा है। ठीक है, फिल्टर होने के लिए इसको ये हिस्सा क्रॉस करना पड़ रहा है। देख रहे हो, यहां ब्लड है, मैं रेड कलर से ब्लड दिखाती हूँ, ये देखिए ये ब्लड है। फिल्टर होने के लिए इसको पहले तो ये वाली लेयर क्रॉस करनी पड़ेगी, फिर ये बीच की खाली जगह क्रॉस करनी पड़ेगी, फिर ये बोमेन्स कैप्सूल क्रॉस करना पड़ेगा। मानते हो? मानते हो? फिल्टर करने के लिए लेयर नंबर वन, ये बीच का layer number two gap, layer number three cross करनी पड़ेगी। इस लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं? फिल्टरेशन मेम्ब्रेन। यानी कि अगर मैं यहां से यहां का हिस्सा बनाऊं, ये क्या बन जाता है? फिल्टरेशन मेम्ब्रेन। क्या बन जाता है? फिल्टरेशन मेम्ब्रेन। ठीक है, मानते हो?
This is going to be filtration membrane. अब ये फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन में है क्या क्या, इस फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन में क्या क्या है, अब इसको जरा जूम करके देख लेते हैं। ब्लड यहाँ बैठा है, ध्यान दो, इस ब्लड को क्रॉस करके यहाँ पहुँचना है। मैंने ऑलरेडी बनाया है, ये देखो ये ब्लड वेसल है, यानी कि ये एफरेंट आर्टेरियोल है, ये देखो लेबल कर लो A A E A and glomerulus. Glomerulus में मेरा ब्लड घूम रहा है, इस ब्लड को मुझे फिल्टर आउट करना है, तीन लेयर को क्रॉस करके जाना पड़ेगा। Layer number one, this is the endothelium. Endothelium में कौन से सेल्स होते हैं? Squamous epithelium. कौन से सेल्स होते हैं? Squamous epithelium. ये स्क्वामस एपिथेलियम तुम्हें नॉर्मल नहीं दिख रहे, ध्यान दोगे तो बीच में गैप है, है ना? Can you see the gap? दिखाई दे रहा है, गैप दिख रहा है बेटा। इस गैप को हम लोग क्या बोलते हैं? ये भी एक फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन का हिस्सा है, ठीक है। तो ये मेरी स्क्वामस एपिथेलियम है, इस गैप को नाम दिया जाता है, क्या किसी को पता है? क्या किसी को पता है? यस मेरे बच्चों, क्या किसी को पता है क्या बोलते हैं इस गैप को? गैप को बेटा जी, ये लैग क्यों हो रहा है? मैंने अभी जस्ट देखा, there is really a lag, थोड़ा सा लैग है, थोड़ा सा है बेटा, मैनेज हो जाएगा। आई एम नॉट श्योर, मुझे लग रहा है ज्यादा ही लोग इंडिया इंडिया और श्रीलंका का मैच देख रहे हैं, तो इस वजह से इंटरनेट लैग हो रहा है, यही रीजन हो सकता है, और तो क्या ही रीजन होगा, है ना। इंटरनेट सारा हॉटस्टार ने कंज्यूम कर लिया, हमारे लिए बचा नहीं। Yes, this gap is called as fenestra. Very good. इस गैप को बेटा जी क्या बोला जाता है? फेनेस्ट्रा। तो पहला तो इस फेनेस्ट्रा को ब्लड को क्रॉस करना पड़ेगा, ठीक है। ब्लड ने फेनेस्ट्रा को क्रॉस कर लिया, क्रॉस करने के बाद ये ब्लू कलर का सब्सटेंस आया, इसको हम बोलते हैं बेसमेंट सब्सटेंस। क्या बोलते हैं? बेसमेंट सब्सटेंस, ठीक है। सेकेंड लेयर क्रॉस क्रॉस की ब्लड ने। देन बेटा तीसरी लेयर आती है बोमेन्स कैप्सूल की लेयर। बोमेन्स कैप्सूल की दो लेयर दिखाई दे रही हैं, एक बाहर वाली एक अंदर वाली। ये जो बाहर वाली लेयर है इसको बोलते हैं पेराइटल लेयर, जैसे हमने लंग्स और उसमें किया था हार्ट में पेराइटल लेयर। अंदर वाली का नाम बताओ, अंदर वाली का नाम बताओ, that is going to be visceral layer. अब बेटा ये जो विसरल लेयर है ये मॉडिफाई है, यहाँ पर सेल बना रही है, देख रहे हो, स्पेशल टाइप के सेल बन रहे हैं जिसमें इंटरडिजिटेशंस है, ठीक है, इंटरडिजिटेशंस है। ये जो special cells visceral layer of Bowman's capsule में प्रेजेंट है, इनको बोला जाता है पोडोसाइट्स। क्या बोला जाता है इनको? अरे यार बहुत लैग हो रहा है। इनको क्या बोला जाता है? पोडोसाइट्स। ये पोडोसाइट्स इस तरीके से हैं, जैसे एक के बीच में एक नहीं होता, इस तरीके से प्रेजेंट है। ये भी फिल्टर करने में बहुत मदद करते हैं क्योंकि ये बनाते हैं फिल्टरेशन स्लिट्स। ये जो दिख रहा है कि यहां से यहां से यहां से क्रॉस होगा, क्रॉस होगा, यानी कि they are forming filtration slits.
क्या बना रहे हैं ये? फिल्ट्रेशन स्लिट। तो तीन लेयर ब्लड को क्रॉस करनी पड़ेगी। इट्स लाइक दूध को छानने के लिए तुम तीन छन्नियां ले रहे हो। पहली छन्नी फेनेस्ट्रा ऑफ ग्लोमेरुलस, दूसरी छन्नी बेसमेंट सब्सटेंस, तीसरी छन्नी पोडोसाइट्स, यानी कि filtration slit of the podocyte. Yes, समझ गए? तो ये आपका क्या रहेगा? Filtration membrane. इन तीनों को क्रॉस करके अल्टीमेटली ब्लड का कुछ हिस्सा आगे पहुंच जाएगा, उसको हम क्या बोलेंगे? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, जी एफ। ठीक है, तो ये मेरी फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन है। अब बढ़ते हैं कैसे फिल्ट्रेशन हुई असल में। आ जाओ। ये जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन है ये एक नॉन सिलेक्टिव प्रोसेस है। हमने तो बस छन्नी लगा दी है, छन्नी लगाने के बाद हम देखते नहीं है कि कौन जा रहा है कौन नहीं जा पा रहा है। It's a non selective process, मतलब सोच के नहीं भेजा जा रहा, देख नहीं रहे अच्छा तू यूरिया है तू चला जा, तू ग्लूकोज है तू मत जा, नहीं, ऐसे देख नहीं रहे। जिसका साइज छोटा है वो क्रॉस कर जाएगा, जिसका साइज बड़ा है, जैसे प्रोटीन्स का साइज बेटा काफी बड़ा होता है, एक भी प्रोटीन क्रॉस नहीं कर पाता, एक भी प्रोटीन क्रॉस नहीं कर पाता, तो प्रोटीन क्रॉस नहीं करेगा, यानी कि सिलेक्ट नहीं किया जा रहा, साइज के हिसाब से खुद ही फिल्टर हो जा रहा है। It's a non selective process. साथ ही में इसमें कोई एनर्जी यूज नहीं हो रही है, it's a passive process, it's a passive process. हो क्यों रहा है? Due to pressure difference, due to pressure difference, pressure difference की वजह से हो रहा है। अब दो तरीके के प्रेशर बेटा जी यहां पर हम देखेंगे। एक तरीके का प्रेशर है जो कि इस फिल्ट्रेशन को प्रमोट करता है, yes there is one type of pressure जो कि इस फिल्ट्रेशन को चाहता है कि यार हो जाए। और बेटा जी कुछ टाइप के प्रेशर ऐसे हैं जो फिल्ट्रेशन को अपोज करते हैं, समझ रहे हो? मान लो मैं ब्लड को धक्का लगा रही हूं कि तूने इन तीनों मेम्ब्रेन से, ये ऐसा क्यों हो रहा है, why is there a lag, मैं पूछती हूँ। हाँ जी पूछ रही हूं मैं, ज्यादा लैग हो रहा है क्या? स्पीड चेक करने दो मुझे। इज इट टू मच और इज इट ओके? चैप्टर तो यार हमें आज खत्म करना था, एक मिनट रुकिए, मुझे लग रहा है इतना ज्यादा भी नहीं है, बीच बीच में होता है बट इट्स ओके, है ना। हाँ, ये जो बच्चे नहीं पढ़ना चाहते वही लिख रहे हैं टू मच, ये जो बच्चे नहीं पढ़ना चाहते हैं वही क्या लिख रहे हैं, टू मच।
हाँ जी चलिए, मेरे ख्याल से अब नहीं होगा, now things have been sorted. Yes, कल भी आए थे बेटा आप, आज भी आ गए हो, एक ही लाइन लिख के, जो कल लाइन बोली थी वही आज बोल रहे हैं। अच्छा एक बात बतानी थी बेटा, इस चैप्टर का, जैसे आज हम ये चैप्टर खत्म कर देंगे, इस चैप्टर के माइंड मैप्स और इस चैप्टर की डीपीपी, जैसे हम हर चैप्टर का करते थे ना, उसका मैंने लिंक पिन कर दिया। फोर्थ को ये क्लास होगी, फोर्थ को यानी कि दो क्लासेस होंगी, एक सुबह एक बजे और एक शाम को साढ़े पांच बजे। ये दोनों क्लासेस प्रैक्टिस क्लास है, यानी कि जैसे ही हम ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे, इस चैप्टर को हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही हम ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे इसमें क्या करेंगे, हम प्रैक्टिस करेंगे, इसकी पीवाईक्यू डिस्कशन है, डीपीपी डिस्कशन है और माइंड मैप्स बनाने हैं, क्योंकि अल्टीमेटली संडे को आपका टेस्ट है, संडे को टेस्ट सीरीज है बेटा, free of cost test series चल रही है आपकी मेरे साथ। एक टेस्ट उसमें ऑलरेडी हो चुका है, एक टेस्ट संडे को है। संडे के टेस्ट में मैं बॉडी फ्लूइड्स, एक्सक्रीशन और ब्रीदिंग, ठीक है, बॉडी फ्लूइड्स एंड ब्रीदिंग हम बहुत अच्छे से रिवाइज कर चुके हैं। अब समय आ रहा है एक्सक्रीशन को रिवाइज करने का। तो ये क्लास का लिंक पिन किया हुआ है, इट्स अ फ्री क्लास, सब बच्चे जाइए और एनरोल करके आइए इसमें, ठीक है, एनरोल करके आइए। दोबारा समझो इसको, आज का जो पोर्शन है मैं पहले बता रही हूँ, आसान नहीं है अगर आप पहली बारी पढ़ रहे हैं। If you are studying this portion for the first time, it is going to be little bit tricky for you. Second third time पढ़ने वालों को सब समझ आएगा, लेकिन जो पहली बारी पढ़ रहे हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए फोकस कहाँ होना है, पूरा मैं अच्छे से समझाऊंगी, तुम सिंप्लीफाई करके समझाऊंगी, तुम मेरे पे ट्रस्ट रखो। एक बारी नहीं, मैंने बहुत बारी समझाया हुआ है ये चीज, ठीक है। तो फोकस कहाँ पे होना चाहिए, सेशन पे होना चाहिए। इधर उधर की बातें करोगे कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा, क्लास में से कुछ गेन करके नहीं लेके जाओगे। क्या तुम्हारा टाइम फ्री है बताओ, तुम, तुम क्या बिल्कुल फ्री हो? जेई का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है, है ना, जेई का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है, तुमको क्या पता neet का नोटिफिकेशन कब आ जाए। आप जानते हैं कि जेई की नोटिफिकेशन में भी उन्होंने पी ब्लॉक को ऐड कर दिया, जबकि एनसीईआरटी में नहीं है उनकी भी, यानी कि जो आपकी पुरानी एनसीईआरटी नई एनसीईआरटी में नहीं है वो भी ऐड कर रहे हैं वो। अल्टीमेटली तो हमें एक तरीके से पुराना एनसीईआरटी करना है, हो सकता है बत्तीस की जगह हमें फिर से अड़तीस चैप्टर करने पड़े, यू नेवर नो। तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, आपका टाइम बहुत कीमती है, है ना, आपका टाइम बहुत कीमती है, आप वेस्ट नहीं कर सकते हो इधर उधर में फालतू चीजों में। तो अगर यहाँ एक घंटा रुकोगे तो प्लीज प्रॉमिस करो फोकस से रुकोगे, नहीं तो प्लीज चले जाओ। अगर वेस्ट ही करना है कहीं और जाके वेस्ट कर लो, बातें करनी है किसी से कहीं और, किसी और प्लेटफॉर्म पे जाके करिए, ठीक है, किसी और प्लेटफॉर्म पे जाके करिए। क्या करे बेटा, लैग का ये ऐसा ही रहेगा।
यस, हाँ जी, कोई लैग है भी नहीं वैसे, एक सेकंड का बीच में माइक्रो सेकंड का होता है and then it just vanishes. ठीक है, बिल्कुल, चलो आ जाओ। समझना है कि नहीं समझना? जो समझना चाहते हैं बस वहीं यहाँ पर रुके, बाकी सब जा सकते हैं। ओके, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन क्या होता है? मैंने बोला तीन स्टेप है यूरिन फॉर्मेशन में। अब मैं दोबारा तभी पूछूँगी जब मैं यूरिन फॉर्मेशन पूरा करा लूँगी, उससे पहले मैं बात नहीं करूँगी। Glomerular filtration, that is blood will be filtered by the filtration membrane. इस फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन में तीन चीजें प्रेजेंट है। पहला फिल्टर आएगा fenestra of the glomerular membrane, यानी कि ब्लड वेसल में जो फेनेस्ट्रा गैप्स प्रेजेंट है। दूसरा आएगा बेसमेंट सब्सटेंस, तीसरा आएगा पोडोसाइट्स में जो फिल्ट्रेशन स्लिट्स का ब्लड निकलेगा। जब ब्लड बेटा फिल्टर होकर निकलेगा तो यहां पहुँच जाएगा, इसको हम लोग बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्टरेट। अब ये ब्लड को फिल्टर करने के लिए किसी ने तो धक्का लगाया होगा, हाँ लगाया, किसने लगाया? एटीपी नहीं, एटीपी धक्का नहीं लगाते क्योंकि ये प्रोसेस तो क्या है, पैसिव प्रोसेस है। तो धक्का कौन लगा रहा है इस ब्लड को फिल्टर करने के लिए? धक्का लगाने के लिए प्रेशर है मेरे पास, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रेशर है। कौन कौन से प्रेशर है? यस, कुछ प्रेशर फेवर करते हैं जो धक्का लगाते हैं और कुछ उस धक्के से रोकते भी हैं। तो फेवर वाला प्रेशर यहां पर कौन सा है? इसको हम बोलते हैं glomerular hydrostatic pressure. This is called as, this one is called as glomerular hydrostatic, hydrostatic pressure. This is called as glomerular hydrostatic pressure. ये प्रेशर किस वजह से हुआ? इस डायग्राम को बहुत ध्यान से देखना। एफरेंट आर्टेरियोल का डायमीटर क्या है? ज्यादा, ये देखो एफरेंट आर्टेरियोल का डायमीटर क्या है? ज्यादा, यानी कि बहुत सारा ब्लड यहाँ से निकल कर ग्लोमेरुलस में पहुँचा, फिल्टर हो रहा है। अब यहाँ से वापस भी तो जाना है ब्लड ने। अब एफरेंट का डायमीटर क्या है? ज्यादा, इफरेंट आर्टेरियोल का डायमीटर क्या है? कम, जिसकी वजह से यहाँ पर धक्का लगेगा ना, रश हो जाएगा। रश होने, देखो एक गली बहुत चौड़ी है, एक गली क्या है? बहुत छोटी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? रश हो जाएगा। रश होने की वजह से अल्टीमेटली धक्का लगेगा, यानी कि ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर एक ऐसा प्रेशर, प्रेशर है जो फेवर करता है फिल्ट्रेशन को। इट फेवर्स, यस, क्योंकि ब्लड की एंट्री ज्यादा हुई, एग्जिट होने के लिए इतनी जगह नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ ब्लड इकट्ठा होगा, इकट्ठा होने की वजह से इसको प्रेशर लगेगा। इसको बोलते हैं ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। किस वजह से है? Due to, due to difference, due to difference in the diameter of afferent arteriole and efferent arteriole. ठीक है, इनके डिफरेंस की वजह से है। इसने तो धक्का लगाया, इसकी एक वैल्यू भी निकाली है। The value of GHP is equal to 60 mm of Hg, 60 mm of Hg। ये आपको वैल्यू याद रखनी है, ये वो प्रेशर है जो फिल्ट्रेशन को फेवर करता है। अब कुछ प्रेशर ऐसे हैं जो फिल्ट्रेशन को अपोज भी करते हैं। कौन से प्रेशर है जो फिल्ट्रेशन को अपोज करते हैं? पहला प्रेशर का नाम आता है BCOP, that is blood colloidal osmotic pressure.
Blood colloidal osmotic pressure, ठीक है। अब ये क्या होता है ma'am, blood colloidal osmotic pressure, इधर आ जाइए, दिख रहा है? <coughs> हाँ जी, तो यहाँ पर ब्लड आया, ब्लड में पानी होता है कि नहीं होता है? होता है। यहाँ तो ब्लड ही फ्लो करता है, यहाँ क्या है, पानी। पानी के साथ कुछ कोलॉइड्स भी होते हैं। बॉडी फ्लूइड्स में पढ़ा था, one of the colloid is albumin, main protein जो कि कोलॉइड का काम करता है वो है एल्ब्यूमिन। कोलॉइड क्या करता था? पानी को बाँध के रखता है। कोलॉइड क्या करता है? पानी को बाँध के रखता है। अगर कोलॉइड पानी को बाँध के रखेगा तो पानी आगे जाएगा ही नहीं, यानी कि ये रोक रहा है, पानी को रोक रहा है फिल्टर होने से। So this is an opposing pressure. जो फिल्ट्रेशन को रोके, देखो ब्लड में से पानी को रोक के बैठ गए तो फिल्ट्रेशन एक तरीके से रोक रहे हो ना। This is blood colloidal osmotic pressure and this one is due to colloids, that is albumin, major colloid is albumin, जो कि, जो कि बाइंड्स टू वाटर, पानी को बाँध के रखता है और फिल्टर नहीं होने देता। इसकी भी वैल्यू है BCOP is actually 30 mm of Hg, 30 mm of Hg, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं, तीसरा प्रेशर। तीसरा प्रेशर कौन सा है? CHP, CHP that is capsular hydrostatic pressure, capsular hydrostatic pressure है ना, कैप्सूलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। एक मिनट रुकिए, डब्बा क्यों नहीं बन रहा, बनाते हैं। कैप्सूलर हाई, ओहो क्या चाह है ये, अंडरलाइन ही कर देते हैं बस, रुकिए। कैप्सूलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, अब ये क्या होता है? हाँ जी, ब्लड जब यहाँ से फिल्टर होके कैप्सूल में पहुँचा, this is the area of Bowman's capsule, है ना, this is the area of Bowman's capsule. अब जब ये ब्लड आ रहा है तो ऑलरेडी कोई तो जीएफ होगा यहाँ पे, कोई तो फिल्ट्रेट प्रेजेंट होगा, है ना, कोई तो फिल्ट्रेट प्रेजेंट होगा। तो जब नया ब्लड फिल्टर होके आ रहा है, देयर इज, नहीं दिख रहा, हाँ जी, is it okay now? Yes, so what I was saying, capsular hydrostatic pressure है, when the blood is getting filtered, the already existing capsular fluid, यहाँ पे पहले से फ्लूइड प्रेजेंट है, वो भी इस चीज को अपोज करेगा, ये कहेगा मैं ऑलरेडी प्रेजेंट हूँ और मत आ, तो ये भी एक तरीके का अपोजिंग प्रेशर है। इसका वैल्यू कितना है? CHP is equal to 20 mm of Hg। तो मेरे आ गए, पहला आ गया जीएचपी, दूसरा आ गया बीसीओपी, तीसरा आ गया कैप्सूलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। अब तीन में से एक तो प्रमोट कर रहा है फिल्ट्रेशन को और दो क्या कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं। तो इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर कितना हुआ? Yes, GHP minus BCOP plus CHP, यही वाली इक्वेशन बनेगी, यही वाली इक्वेशन बनेगी। तो इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर बोल लो या फिर इसको नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर बोल लो, तो इट कुड बी इफेक्टिव और नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर। तो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर अगर वैल्यू निकालेंगे, आ जाओ निकालो वैल्यू, that is 60 minus 50 plus 20 plus 30, 60 minus 20 plus 30, that is going to be 30 plus 20 लिख लो यार, that is going to be 60 minus 50, कितना वैल्यू आया? 10 mm ऑफ Hg। देखिए सिर्फ 10 mm of Hg is sufficient to promote glomerular filtration. आदमी सोचता मैम सिर्फ 10 वैल्यू से क्या हो जाएगा? बेटा पॉजिटिव आनी चाहिए, आराम से हो जाएगा। This is sufficient to push the blood from the filtration membrane and make it reach to the capsule. ठीक है, इतना बहुत है, बस पॉजिटिव आना चाहिए। हमारी वैल्यू पॉजिटिव आ गई, हमारी वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो ब्लड जो है वो फिल्टर होके पहुँच चुका है आपके इस कैप्सूल में। अब उसका नाम ब्लड नहीं है, अब उसका नाम क्या है? GF, that is glomerular filtrate. अब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में क्या-क्या आइटम है? यस, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में क्या-क्या चीजें प्रस्तुत हैं? फिल्ट्रेट में क्या-क्या चीजें प्रस्तुत हैं? हाँ जी, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बिल्कुल ब्लड जैसा है, बस क्या है, प्रोटीन नहीं है, बिल्कुल प्लाज्मा जैसा है। तो अगर मैं जीएफ के बारे में लिखूं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के बारे में लिखें, it is same as plasma but without protein. तो इसको हम लोग बोलते हैं डीप्रोटीनाइज्ड प्लाज्मा। क्या बोलते हैं इसको? डीप्रोटीनाइज्ड प्लाज्मा बोलते हैं। बिल्कुल सेम उसकी तरह है, बस क्या नहीं प्रेजेंट है, प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है। तो क्या क्या है फिर इसमें? इस ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में खूब सारा पानी होगा, इसके अंदर बेटा जी ग्लूकोज होंगे, फिल्टर होके ब्लड से अमाइनो एसिड भी आ जाएँगे, ए ए मतलब अमाइनो एसिड, यूरिया भी आ जाएगा, फिल्टर होके यूरिक एसिड भी आ जाएगा, ठीक है, और वाटर सॉल्युबल विटामिन्स भी आ जाएँगे, वाटर सॉल्युबल विटामिन्स भी आ जाएँगे, और इसमें आयंस भी आ जाएँगे, सोडियम आयन, पोटेशियम आयन। साथ ही में अगर आप दवाइयां खाते हो, एंटीबायोटिक्स खाते हो, तो एंटीबायोटिक्स भी फिल्टर होके आ जाएँगी। अब ये फिल्टर होके कहाँ आई? यस, अब ये फिल्टर होके कहाँ आई? अगर मैं इस डायग्राम में देखूँ तो ब्लड फिल्टर होके यहाँ आ चुका है, ब्लड फिल्टर होके यहाँ आ चुका है। क्या ये सारे आइटम को यूरिन बना के भेज दें? क्या इस सबको यूरिन बना के बाहर निकाल दें? खुद बताओ, क्या इतनी सारी चीजों को यूरिन बनाकर बाहर भेजा जा सकता है? नहीं, इसमें बहुत सारी चीजें काम की हैं, उनको सबको फेंका नहीं जा सकता। बहुत सारी चीजें बेटा काम की है, जैसे सारा पानी तो बेकार नहीं होगा, कुछ तो वापस रखना पड़ेगा क्योंकि पानी बहुत ज्यादा निकल जाता है। ग्लूकोज तो सारा का सारा वापस लेना पड़ेगा, अमाइनो एसिड सारा का सारा वापस लेना पड़ेगा, यूरिया यूरिक एसिड भेज सकते हैं, आयंस को according to the body's requirement वापस लेना पड़ेगा, ठीक है। तो we have to save some of the material, we have to reabsorb some of the material. तो सब कुछ नहीं भेजा जा सकता, हमें कुछ ना कुछ वापस लेना पड़ेगा। जैसे पानी है, सारा नहीं वापस लोगे, but most of the water you will take back.
ग्लूकोज सारा का सारा वापस, सारे के सारे वापस ले लोगे, ठीक है। तो अब हम आएंगे अपने सेकंड स्टेप पे। सेकंड स्टेप कौन सा है अपना? ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन। सेकंड स्टेप करने से पहले बेटा जी हम देख लेते हैं कितना ब्लड एक्चुअली में फिल्टर हुआ। Let me just put it this way. ये सबको पता है ना, ये सारी आपको कहां पर मिलती हैं? Yes, where do you get this? ये सारी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम seep pahuja biology ऑफिशियल पर मिल जाएंगी। टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड से अधिक बच्चे उसमें हैं, उसी को ज्वाइन कीजिएगा एंड वहां पर आपको डेली क्लास का पीडीएफ मिल जाता है। बाकी साथ साथ पीडीएफ बनाने की कोशिश कीजिए ताकि आपको रिलाई ही ना करना पड़े, क्योंकि समय नहीं है बाद में जाके नोट करने का, कुछ मिस हो जाता है तो उसको वहां से कोशिश कीजिए आज ही आप यहीं पर सारा करके जाएं। अच्छा, तो कितना ब्लड एंट्री लिया आपके किडनी में? So that is called as renal blood flow. थोड़ा सा न्यूमेरिकल करा रही हूँ। Renal blood flow, that is RBF, that is 1/5 of cardiac output. कितना ब्लड एंट्री लेता है, अ, किडनी में for the filtration process? That is 1/5 of cardiac output. Cardiac output कितना था? 5 लीटर। अगर 5 लीटर का 1/5 करेंगे तो कितना आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली, अ, 1000, है ना? दैट इज 1100 टू 1200 ml पर मिनट। इतना ब्लड किडनी में एंट्री लेता है फॉर फिल्ट्रेशन। अब ब्लड का 55% क्या है? प्लाज्मा। 55% क्या है? प्लाज्मा। तो 1100 का जरा 55% करके देखो, वो हो जाएगा मेरा रीनल प्लाज्मा फ्लो। किडनी में एक्चुअली में प्लाज्मा कितना एंट्री मारा, that is renal plasma flow, ठीक है, that is going to be, uh, 600 to 700 ml पर मिनट, ठीक है, 600 टू 700 ml पर मिनट। अब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कितने की हुई? अगर आपको वैल्यूज यहां पर बताई जाएं, अमाउंट ऑफ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, यहां बताती हूं कितना जीएफ बनता है। Glomerular filtrate formed per minute, it is 125 ml per minute या फिर 180 लीटर पर डे। इतना फिल्ट्रेट बनता है। सारे नेफ्रॉन मिला लो, दोनों किडनीज मिला लो, पर मिनट कितना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बनेगा? 125 ml। पर डे कितना बनेगा? 180 लीटर। मतलब आपकी किडनीज पूरे दिन में 180 लीटर तक उसको फिल्टर कर देती हैं। बारी बारी हो रहा है, ब्लड तो वैसे 5 ही लीटर होता है, but it is 120 litres over here, क्योंकि हम रेपिटेशन में काम कर रहे हैं, बारी बारी सारा ब्लड जा रहा है, 1/5 ऑफ कार्डियक आउटपुट जा रही है, ठीक है जी। यस, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट इतना हुआ। तो what is my filtration fraction? What is my filtration fraction? इतना ब्लड एंट्री लिया, इतना उसमें से फिल्टर होके बाहर आ गया, तो फिल्ट्रेशन फ्रैक्शन क्या होगी? Glomerular filtration rate upon renal plasma flow, that is 125 upon 600। इसको निकालेंगे तो समवेयर 16 टू 20% प्लाज्मा आपका फिल्टर होता है पर मिनट।
यस, ठीक है, 16 टू 20% प्लाज्मा बेटा जी फिल्टर होता है पर मिनट। चलिए फिल्टर होके आ गए। अब एक दिन में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बना 180 लीटर। 180 लीटर यूरिन नहीं बनता है, मतलब यूरिन का बहुत बड़ा 98% चंक तो हम वापस ले लेंगे सेकंड स्टेप में। And our second step is none other than tubular reabsorption. ठीक है, तो वही हमारा सेकंड स्टेप है, है ना, क्योंकि सारा का सारा तो नहीं भेज सकते ऐसे तो बेटा पूरा दिन वॉशरूम में ही बैठे रहेंगे और खाली हो जाएँगे, बॉडी बिल्कुल ऐसे सूखी हो जाएगी, डिहाइड्रेट हो जाएँगे। 180 लीटर, लेकिन बाहर कितना निकलता है? 1.5 लीटर, 1.5 लीटर, मतलब 178.5 लीटर वापस ले रहे हो इस सेकेंड स्टेप में, दैट इज ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन। ठीक, तो ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन में हमें सारा पानी, most of the water and important चीजें वापस लेनी है। कुछ चीजें बेटा पूरी की पूरी वापस लेनी पड़ेंगी जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे कि ग्लूकोज, अमाइनो एसिड। तो उसके अकॉर्डिंग हम सब्सटेंसेस को डिवाइड करते हैं into high threshold, high threshold, then आपकी आती है लो थ्रेशोल्ड एंड देन आपका आता है नॉन थ्रेशोल्ड। तीन कैटेगरीज में बेटा जी सब्सटेंसेस को डिवाइड कर देते हैं, high threshold, low threshold and non threshold. High threshold substances कौन से हैं? जिनको पूरा का पूरा मैक्सिमली रीअब्सॉर्ब कर लिया जाता है, सारा वापस ले लो, which is maximally reabsorbed, most of that is reabsorbed. जैसे कि पानी काफी ज्यादा ले लो वापस, ग्लूकोज सारा का सारा ले लो, अमाइनो एसिड सारे के सारे ले लो, सोडियम आयन ले लो बेटा, सोडियम आयन आएगा तो उसके साथ क्लोराइड आयन भी आ जाएगा। ठीक है, सो ये हो गए हाई थ्रेशोल्ड सब्सटेंसेस जो हम मैक्सिमली रीअब्सॉर्ब कर लेते हैं। लो थ्रेशोल्ड सब्सटेंसेस कौन से होंगे? जो थोड़े बहुत वापस लेंगे, पार्शियली रीअब्सॉर्ब्ड, सारा नहीं लिया जाएगा, partially reabsorbed. Example is urea, uric acid. अब तुम बोलो मैम यूरिया तो हमारा नाइट्रोजनस वेस्ट था, उसको आप वापस क्यों ले रहे हो? कल एक लाइन लिखवाई थी, आई एम नॉट श्योर कितने बच्चे ध्यान से सुनते हैं, एक एक लाइन को सुनते हैं, वही इस लाइन का जवाब दे पाएँगे। कल एक लाइन लिखवाई थी, सारा का सारा यूरिया बाहर नहीं फेंका जाता है, some amount of urea is retained within the body to maintain osmolarity. ये एनसीईआरटी में भी लिखी हुई है, अगर किसी ने एनसीईआरटी पढ़ी है तो एनसीईआरटी में भी लिखी हुई है, some amount of urea is retained in the body to maintain osmolarity. तो सारा नहीं बाहर फेंका जाता, कुछ वापस भी लिया जाता है। बिल्कुल सही बात है। नॉन थ्रेशोल्ड जिसको रीअब्सॉर्ब करना ही नहीं है, not reabsorbed at all, not reabsorbed at all. Example is hippuric acid, creatinine.
Hippuric acid, creatinine. ठीक है, तो अब शुरू करते हैं ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन कि कैसे करेंगे, किस जगह पर किस सब्सटेंस की रीअब्जॉर्प्शन होगी, पीसीटी में किसकी हो रही है, एलओएच में किसकी हो रही है, डीसीटी में किसकी हो रही है, कहां पर रीअब्जॉर्प्शन सबसे ज्यादा है एंड कहां पर रीअब्जॉर्प्शन सबसे कम है। ओके, चलो रेडी हो, रेडी हो मेरे साथ? हाँ जी, अब मैं आपको दिखा देती हूँ ये हो कहाँ रहा है प्रोसेस। जस्ट अ सेकेंड, आज आपने देखा नहीं ना तो आपको दिखा देते हैं। Let me just show you, is it done? एक मिनट रुकिए, हाँ जी एक मिनट रुकिए। हम्म, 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 हम्म। यस, दिख रहा है, एवरीवन कैन सी? ये मैंने क्या दिखाया है, सेक्शन ऑफ किडनी। कल हमने डायग्राम इसका बनाया भी था, देख पा रहे हो? इसमें अगर तुम ऐसे देख पाओगे ट्रायंगुलर सा स्ट्रक्चर दिख रहा है जिसको हम पिरामिड बोलते हैं। हाँ जी, ये देख रहे हो, थोड़ा सा ट्रायंगल सा दिख रहा है, थोड़ी झलकी आती है ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर की। Yes, this one is renal pyramid. ये मेडुलरी रीजन है, मेड्यूल, मेडुलरी पिरामिड है, ये मेड्यूला है। देखो अगर पूरा देखोगे तो ट्रायंगल सा दिखाएगा, इन्वर्टेड ट्रायंगल है ना। इन दोनों को मिला के क्या बन रहा है, रीनल पिरामिड। और ये जो बाहर की साइड पे जगह प्रेजेंट है, दिस इज ऑल कॉर्टेक्स। ये सब क्या है, कॉर्टेक्स। तो ये कॉर्टिकल रीजन हो गया और ये वाला आपका मेडुलरी रीजन हो गया। अब मैंने बताया है यहाँ पर आपके नेफ्रॉन्स प्रेजेंट, नेफ्रॉन्स का कुछ हिस्सा कॉर्टेक्स में जाता है और कुछ हिस्सा कहां पर आता है, आपके मेड्यूला में आता है। So look at the nephrons. किसी एक नेफ्रॉन को मैं हाईलाइट करती हूँ। यस, ये एक नेफ्रॉन दिख रहा है, काफी लंबा है, ब्लैक कलर में आ रहा होगा। <laughs> हाँ जी, बहुत अच्छा डाउट है समृद्धि, आपके लिए मुझे अलग से सेशन बनाने, बनाना पड़ेगा। If I start now can I score 650 plus in NEET examination? करने को बेटा आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है, करने को आप कुछ भी कर सकते हो। ये मैंने क्या बनाया है, बहुत सारे ग्लोमेरुलस दिख रहे हैं आपको। देन ये बोमेन्स कैप्सूल दिखाई दे रहा है, ये आपकी पीसीटी दिखाई दे रही है, ये आपकी लूप ऑफ हेनले की डिसेंडिंग लिम्ब, ये लूप ऑफ हेनले की असेंडिंग लिम्ब, एंड देन ये आपकी DCT and ultimately collecting duct. This one is collecting duct. अगर तुम यहाँ ध्यान दोगे तो एक कलेक्टिंग डक्ट में मल्टीपल न्यूरॉन्स खुल, नेफ्रॉन्स खुल रहे हैं। तो ये कलेक्टिंग डक्ट है, इसमें ये वाला नेफ्रॉन भी खुलता है और इसमें ये वाला नेफ्रॉन भी खुलता है, देख रहे हो। सो सिंगल कलेक्टिंग डक्ट में मल्टीपल नेफ्रॉन खुलते हैं। That is why collecting duct को किसी भी नेफ्रॉन का हिस्सा नहीं माना जाता। अब यहाँ पे ध्यान दो कि किस तरीके से ग्लोमेरुलस और पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज प्रेजेंट है। So this one is glomerulus, tuft of capillary को बोलते हैं बेटा ग्लोमेरुलस। इसके अंदर जो एंट्री ले रहा है दिस इज एफरेंट आर्टेरियोल। सब सब चीजें बेटा यहाँ पे ध्यान दो। ये जो दिख रहा है एफरेंट आर्टेरियोल है, ये ग्लोमेरुलस है। यहाँ से क्या निकली? इफरेंट आर्टेरियोल। इफरेंट आर्टेरियोल ने अल्टीमेटली ये जाल बिछा लिया। लेट मी हाईलाइट, यस, ये जो जाल बिछाया है इस जाल को हम लोग बोलते हैं पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। क्या बोलते हैं? Peritubular capillaries. Ultimately they all will open into renal vein. ये सब रीनल वेन में जाकर खुल जाएंगी। तो इस तरीके से बहुत सारे नेफ्रॉन आपकी किडनी के कॉर्टिकल और मेडुलरी रीजन में प्रस्तुत हैं। ठीक है, अब वन बाय वन हम देखेंगे कि किस हिस्से में किसका रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है। देखो पीसीटी में, ये पीसीटी में दिखाती हूँ यहाँ पर, रुकिए, यस यहाँ पर दिख रहा है अलग से पीसीटी, देख पा रहे हो? हाँ जी, ब्लैक कलर का दिख रहा होगा। ये देखिए बोमेन्स कैप्सूल है, बोमेन्स कैप्सूल के बाद आया पीसीटी। पीसीटी में अलग वाटर रीअब्जॉर्ब होता है, ग्लूकोज रीअब्जॉर्ब होता है, मोस्ट ऑफ द आयंस 60% तो आपका रीअब्जॉर्प्शन पीसीटी में ही हो जाता है। पीसीटी के बाद descending limb of loop of Henle, इसकी परमेबिलिटी अलग होती है। Ascending limb of loop of Henle, इसकी परमेबिलिटी भी क्या होती है, अलग होती है। एंड then आपका आएगा डीसीटी। तो इस सबका रीअब्जॉर्प्शन हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, ये सबका रीअब्जॉर्प्शन हम लोग करने वाले हैं। रेडी? चलिए तो वन बाय वन लिख लेते हैं। हम्म, let me just open, okay आ जाओ। तो ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन करते हैं। ये डायग्राम बना लीजिए। मैंने नेफ्रॉन को जो कि काफी कॉन्वोल्यूटेड है, पीसीटी काफी कॉन्वोल्यूटेड है, डीसीटी कॉन्वोल्यूटेड है, मैंने इसको सिंप्लीफिकेशन के लिए सीधा सीधा बना लिया। एक्चुअल में कॉन्वोल्यूशन है बट मैंने इसको सिंप्लीफिकेशन के लिए सीधा बना लिया है। चलिए सबसे पहला रीजन आता है PCT. So this one is PCT. PCT में ब्लड एंट्री लिया। ब्लड की ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है ये आप याद कर लीजिए। ह्यूमन ब्लड की नॉर्मल ऑस्मोलैरिटी होती है 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर। पहले इसको समझना, उसके बाद बात करना। नहीं समझोगे नहीं पता चलेगा, घूम जाओगे। ठीक है, प्लीज अगले पांच मिनट फोकस से, सिर्फ फाइव मिनट्स चाहिए। ब्लड की ऑस्मोलैरिटी है 300, यानी कि 300 मिली ऑस्मोल वाला ब्लड एंट्री मारता है आपकी पीसीटी में। पीसीटी में कुछ ना कुछ रीअब्जॉर्ब हुआ। क्या क्या रीअब्जॉर्ब हुआ? पीसीटी बेटा काफी ज्यादा परमिएबल है, इसकी परमेबिलिटी ज्यादा, रीअब्जॉर्ब होते हैं। क्या अब्जॉर्ब हुआ? पानी। क्या एब्जॉर्ब हुआ? सोडियम। सोडियम जब बाहर जाता है तो क्लोराइड भी जाता है। क्या रीअब्जॉर्ब हुआ? पोटेशियम। पोटेशियम के साथ क्या रीअब्जॉर्ब हुआ? H C O three negative. और बेटा जी ग्लूकोज हमने सारा वापस ले लिया, विटामिन सी हमने वापस ले लिया, अमाइनो एसिड अगर आए थे तो अमाइनो एसिड को भी हमने वापस ले लिया। एरो देख रहे हो, एरो देख रहे हो, फिल्ट्रेट में से बाहर जा रहा है, एरो का डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, हम इसको रीएब्जॉर्ब कर रहे हैं, यानी कि पीसीटी में मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन हुई। अगले पेज पे लिख रही हूं एक्स्ट्रा चीजें। पीसीटी में मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन हुई। हम दोबारा जाएंगे पिछले पेज, पिछले पेज पे, डोंट वरी। क्यों? क्योंकि इसकी wall most, most permeable wall है। अगर मैं बात करूं आपके पानी की, तो two third of the water, two third of the water, total water is reabsorbed in PCT only. PCT में ही एब्जॉर्ब हो जाएगा। Sixty percent, sixty percent of GFR is reabsorbed here. 60% of GFR is reabsorbed here. ठीक है, कुछ चीजों का रीअब्जॉर्प्शन एनर्जी की मदद से होता है, यानी कि एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है ग्लूकोज का, अमाइनो एसिड का, सोडियम का एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है। कुछ चीजों का रीअब्जॉर्प्शन बेटा जी बिना एनर्जी के यूज हुए होता है, दैट इज पैसिव रीअब्जॉर्प्शन। पानी, पानी सारा ऑस्मोसिस से मूव कर जाता है, तो osmosis is a passive process, उसमें कोई भी एटीपी नहीं लगते हैं। अब जब ये रीअब्जॉर्प्शन हुआ, यहां पर जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है उसका ऑस्मोलैरिटी कितना रहा? ब्लड का 300 था। ये रीअब्जॉर्प्शन होने के बावजूद इस जगह पर फिल्ट्रेट का ऑस्मोलैरिटी 300 ही है, चेंज ही नहीं हुआ। आपने हेरफेर करा लेकिन फिर भी कितना रह गया? 300 ही रह गया। इसीलिए बोलते हैं here the glomerular filtrate is isotonic to the blood plasma. क्या बोलते हैं यहां पर? बोला जाता है glomerular filtrate is isotonic to the blood plasma. ठीक है, चेंज नहीं हुआ। चलिए आगे आ जाते हैं हम descending limb of loop of Henle. क्या है descending limb of loop of Henle? ये कौन है यहाँ पर? कुमारी दिव्या दिव्या, कुमारी दिव्या दिव्या। एक तो आपने अपने नाम में दो बारी दिव्या लगाया, दूसरी चीज ऐसी कोई दिक्कत आ नहीं रही है जितना आपने लैग बना दिया, इतना लैग है नहीं, समझने वाले सब समझ रहे हैं शांति से। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, नहीं अच्छे से करोगे छोड़ दो फिर। हाँ जी, descending limb of loop of Henle. Descending limb is only permeable to water. यहां से सिर्फ पानी बाहर आ सकता है और कुछ बाहर नहीं आ सकता, ओनली एंड ओनली वाटर, कोई सॉल्ट बाहर नहीं आएंगे। वाटर वाटर, क्योंकि ये परमिएबल है इसके लिए, बाकी सब चीजों के लिए क्या है? इम्पर्मिएबल। अगर फिल्ट्रेट में से पानी बाहर किया तो अंदर तो टॉनिसिटी बढ़ जाएगी, यानी कि अंदर का लेवल 300 से चला 400, 400 से चला बेटा 600, 600 से चला 800, पानी निकलता जा रहा है, कितना लेवल हो गया? 1000। एंड टिप पर कितना लेवल हो गया? 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर। यानी कि लूप ऑफ हेनले की टिप पर ऑस्मोलैरिटी फिल्ट्रेट की कितनी है? 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर। तो यहां पर लिख लेते हैं, इसको बॉक्स में डाल देती हूँ।
कौन सा लिम्ब है? Descending limb. परमिएबिलिटी किस, किसके लिए है? Only permeable to water, only permeable to water, ठीक है, impermeable to salts, impermeable to salts. तो यहां पर आइसोटोनिक बनाऊं, हाइपरटोनिक बनाऊं या फिर हाइपरटोनिक बना दूं? हमारा फिल्ट्रेट कैसा हो चुका है? ब्लड से कंपेयर करना है। ब्लड मेरा 300 पे था, पीसीटी में भी वैल्यू कितनी रही? 300 पे रही। यहां नीचे आते आते पानी बाहर आ गया, तो वैल्यू कैसी हो गई? वैल्यू बेटा जी 300 से काफी ज्यादा बढ़कर 1200 हो गई है। तो यहां पर जो फिल्ट्रेट है वो क्या हो चुका है? Hypertonic to the blood plasma. Yes, क्या कैसा हो चुका है? Hypertonic to the blood plasma. चलिए ऊपर चलते हैं, ascending limb of loop of Henle, direction देखना है। Ascending limb of loop of Henle, इसकी परमिएबिलिटी सिर्फ आयंस के लिए है, इट इज इम्परमिएबल टू पानी, पानी नहीं आ सकता। यहां से क्या बाहर आएगा? Sodium ion, potassium ion, chloride ion, ये सारी चीजें यहां पर बाहर आएंगी और कुछ भी बाहर नहीं आएगा। इसको खैर नीचे लिख लो, नीचे वाले लिम्ब में से आती है, पतले वाले में से, thin limb, sodium ion, chloride ion, potassium ion, calcium ion, ये सब चीजें बेटा बाहर आएंगी। ये जो थिक पार्ट है इसका, देख रहे हो, थिक पार्ट में से एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होगा, इस मोटे वाले पार्ट में से एक्टिवली काम होगा, एंड ये जो पतला वाला पार्ट है यहाँ पर मूवमेंट पैसिवली हो जाएगा। अगर आयंस बाहर आ रहे हैं भर भर के, पानी नहीं आ रहा, तो फिर से टॉनिसिटी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। तो ऑस्मोलैरिटी 1200 से 1000 घट जाएगी, 1000, 800, 600, 400, 300, अल्टीमेटली हम डीसीटी तक आ जाएंगे। ठीक है, तो जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं फिर से ऑस्मोलैरिटी बढ़ रही है, क्योंकि अब तुम सॉल्ट्स निकाल रहे हो बीच में से, यानी कि यहां पर जो फ्लूइड है वो कैसा हो जाएगा? Hypotonic to the blood plasma. कैसा हो जाएगा? Hypotonic to the blood plasma. अब आ जाइए डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पे। इस डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट को मैं अलग कलर से दिखाना चाहूंगी। ये डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट बड़े स्पेशल हैं क्योंकि ये नॉर्मल केस में रीअब्जॉर्प्शन नहीं करते हैं। ये लोग क्या करते हैं? Conditional reabsorption. Conditional reabsorption normally काम नहीं करेंगे, कोई स्पेशल कंडीशन होगी तभी ये काम करेंगे। इसको बोला जाता है कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन। क्या कंडीशन होगी? कंडीशन क्या होगी? पहली कंडीशन ये हो सकती है कि एडीएच आए, दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि एल्डोस्टेरोन आए। अगर एडीएच आएगा तो पानी को रीअब्जॉर्ब करेंगे, एल्डोस्टेरोन आएगा तो सोडियम आयन को रीअब्जॉर्ब करेंगे। ऐसे नहीं करेंगे, ऐसे तो पानी का काम पीसीटी का है, आपके एलओएच का है। सोडियम का काम भी पीसीटी का है और आपके एलओएच का है। लेकिन कंडीशन आ जाए, कंडीशन मतलब कुछ हार्मोन रिलीज हो रहे हैं, will do it today only, ADH आ जाए, एल्डोस्टेरोन आ जाए, उस केस में, उस केस में बेटा जी डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट काम करते हैं, अदरवाइज काम नहीं करते हैं। अब डीसीटी जब काम करेगा तो इसकी भी ऑस्मोलैरिटी कितनी आ जाएगी, 300, दैट इज आइसोटोनिक, यानी कि ये भी कैसा फ्लूइड यहां से निकलेगा, isotonic to the blood plasma. और जैसे जैसे कलेक्टिंग डक्ट में तुम जा रहे हो, नीचे बढ़ते बढ़ते तुम्हारी ऑस्मोलैरिटी कितनी हो जाएगी, 1200। मतलब जो यूरिन निकल रहा है, ये यूरिन यहां से निकल रहा है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बेटा जब कलेक्टिंग डक्ट में एंट्री लेता है तभी उसको यूरिन बोलते हैं, अदरवाइज उसको यूरिन नहीं बोलते हैं। यूरिन टर्म ही कब यूज किया जाएगा, जब फिल्ट्रेट यहां है, इससे पहले तो फिल्ट्रेट था, अभी क्या है वो यूरिन है। तो what is the osmolarity of urine? You will see that the osmolarity of urine is 1200, which is, which is 4 times that of blood. Blood से कितना, कितना टाइम्स है, 4 टाइम्स, मतलब urine is 4 times concentrated than blood, क्योंकि ब्लड का ऑस्मोलैरिटी 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर, यूरिन का ऑस्मोलैरिटी 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर, 4 times concentrated than of, than of blood. ठीक है जी, तो ये बात हो गई मेरी डिसेंडिंग लिम्ब की। डिसेंडिंग लिम्ब में जो असेंडिंग वाला पोर्शन है इसमें मिनिमम रीअब्जॉर्प्शन होती है। सो असेंडिंग लिम्ब अगर मैं यहाँ पर लिखूं, वैसे तो मैंने बता दिया it is only permeable to salts, ये इम्पर्मिएबल टू सॉल्ट्स है, सॉल्ट्स है यहाँ पर, and it is only permeable to salts, and here it is minimum reabsorption. ठीक है मेरे बेटा, क्लियर हो चुका है? हाँ जी, कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन भी आपको क्लियर हो चुकी है। अच्छा, एक बात और बतानी थी, यूरिया भी यहाँ से निकलता है, किस पार्ट से निकलता है? आपके कलेक्टिंग डक्ट से। तो collecting duct is also permeable to urea. हम यहाँ से जो यूरिया हमको रोकना होता है वो भी निकाल लेते हैं लोअर मेडुलरी पार्ट से। ठीक है, लोअर मेडुलरी पार्ट से निकाल लिया urea. Okay, step number 2, this is called as reabsorption. Step number 3 क्या था? स्टेप नंबर 3 था कि ब्लड में अगर कुछ एक्स्ट्रा एच प्लस आयंस हैं, पोटेशियम आयंस है, बाइकार्बोनेट आयंस है, जो कि ब्लड की पीएच को डिस्टर्ब कर रहे हैं, ब्लड की पीएच को डिस्टर्ब कर रहे हैं, उनको क्या किया जाए? उनको वापस भेज दो, यूरिन में भेज दो। ब्लड को तो हम खराब नहीं कर सकते ना। ब्लड की ऑस्मोलैरिटी, ब्लड का आयनिक बैलेंस, ब्लड का पीएच बैलेंस मेंटेन करने के लिए देयर आर सर्टेन आयंस जिनको यूरिन में भेज दिया जाता है। क्या भेजा जाता है? तो यहीं पे दिखा रही हूँ। पीसीटी की बेटा अगर बात करें, let me use colour ओके, कौन सा कलर हम यूज करें, ये वाला कलर यूज करते हैं। यस, पीसीटी में किसका रीअब्जॉर्प्शन होता है? पीसीटी में रीअब्जॉर्प्शन होता है, देखो एरो, देखो एरो देख रहे हो, सॉरी सिक्रीशन होता है, सिक्रीशन का ये वाला एरो होगा, हम ब्लड से भेज रहे हैं, किसको भेज रहे हैं? H प्लस को भेज रहे हैं एंड अमोनियम आयन को भेज रहे हैं, क्योंकि ये ब्लड का पीएच डिस्टर्ब कर रहे थे, तो पीसीटी में हमने इसका सिक्रीशन किया। असेंडिंग और डिसेंडिंग लिम्ब में किसी का सिक्रीशन नहीं होता, नथिंग, तो मैं यहाँ कुछ नहीं बनाऊंगी। डीसीटी में आ जाइए, डीसीटी में भी सिक्रीशन होता है, किसका होता है? अगेन H पॉजिटिव का, NH4 पॉजिटिव का, K पॉजिटिव का, इसका होता है। Same goes with collecting duct, collecting duct में भी सिक्रीशन होता है हाइड्रोजन आयंस का, अमोनियम आयंस का, एंड आपका कौन सा बच गया? पोटेशियम आयंस का, ठीक। और ये सिक्रीशन किस वजह से किया जा रहा है? आयनिक पीएच बैलेंस मेंटेन करने के लिए, एसिड बेस बैलेंस, इसको बेटर वे में, वे में क्या बोला जा सकता है? एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने के लिए हमने ये सिक्रीशन कराया। यस, तो एरो ध्यान से देखोगे। अब यही चीज मैं तुमको यहां से दिखाती हूँ, ये आपकी एनसीईआरटी है, है ना, ये मैंने सारा बता दिया, पढ़ ली थी कि नहीं पढ़ी थी? नहीं पढ़ोगे कोई फायदा नहीं होगा, छोड़ देना फिर, है ना। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट हमने कर लिया, कितना होता है पर मिनट पर डे, जेजी एपरेटस भी कर लिया, ठीक है, जेजी एपरेटस अभी समझाऊंगी जब रास मैकेनिज्म कराऊंगी। पीसीटी में 70 टू 80% ऑफ इलेक्ट्रोलाइट रीअब्सॉर्ब हो रहे हैं, है ना, आयंस रीअब्सॉर्ब हो रहे हैं। देन हेनलेज लूप में देख लो रीअब्सॉर्प्शन सबसे कम होती है असेंडिंग लिम्ब में, क्वेश्चन आ सकता है सबसे कम किस में होती है, सबसे ज्यादा किस में होती है, ठीक है। Descending limb is permeable to water and not permeable to salts, okay, ये भी पढ़ लिया। डीसीटी में कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन होती है, नॉर्मल रीअब्सॉर्प्शन नहीं होती है। एक मिनट रुकिए, अम, इधर आती हूँ मैं, अब दिखेगा। कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन होती है किसकी? सोडियम की और पानी की, under the effect of ADH aldosterone, और DCT is capable of reabsorption of bicarbonate ions also. अच्छा, अब सिक्रीशन वाले प्रोसेस को देखो, मैं सिक्रीशन वाले को हाईलाइट कर रही हूँ। सिक्रीशन किसकी हो रही है? हाइड्रोजन आयंस की, पोटेशियम की एंड अमोनिया की। क्यों हो रही है सिक्रीशन? ये देखिए, acid base balance, balance in the blood. ये डायग्राम बना हुआ है, इस डायग्राम को बहुत अच्छे से देखना है आपने, एरो बहुत ध्यान से देखने हैं, जो एरो ऊपर की तरफ जा रहा है रीअब्सॉर्ब हो रहा है, जो एरो इस तरीके से जा रहा है वो सिक्रीशन हो रही है, ठीक है। यहां पर तुम देखोगे कोई सिक्रीशन नहीं हो रही है और सिक्रीशन आपकी यहाँ हो रही है एंड कलेक्टिंग डक्ट में हो रही है, ठीक है, कलेक्टिंग डक्ट में हो रही है। यस, ये सारी बातें हमने कर ली है, ये सारी बातें हम कर चुके हैं। चले आगे, चले आगे बेटा, reabsorption secretion is now done. आगे बढ़ते हैं। In case of any kind of stress situation, जैसे कल हो गई थी, कल करवा चौथ रखा सबने, इस करवा चौथ में पानी नहीं पिया जाता। वैसे तो कस्टमाइज्ड है, कुछ लोग पीते हैं कुछ लोग नहीं पीते हैं, ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। लेकिन अगर आप एक दिन के लिए लंबे समय के लिए पानी ना पिए तो किडनी क्या कहती है, किडनी का रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाता है स्ट्रेस सिचुएशन को मैनेज करना। कैसे मैनेज करेंगे? पानी को बचाकर। किडनी चाहेगी कि आपका यूरिन कंसंट्रेटेड बना देते हैं। कंसंट्रेटेड मतलब बेटा अपने यूरिन का कलर देख के आप बहुत सारी चीजों को फिगर आउट कर सकते हो, आप अपनी हेल्थ कंडीशन को फिगर आउट कर सकते हो। अगर आपका यूरिन बिल्कुल डार्क येलो कलर का है, यानी कि आपने पानी नहीं पिया है, क्योंकि kidney is trying to concentrate the urine. अगर आपका यूरिन लाइट येलो पेल कलर का है, that means it is fine. तो आपको वो चीज देखनी चाहिए just to check whether my water intake is okay और नॉट। ठीक है, ऐसे हवा में नहीं बस गए एक मिनट लगाया और आ गए बिना देखे। आपको फिगर आउट करना चाहिए क्या मैं सफिशिएंट पानी पी रहा हूं या फिर नहीं पी रहा हूं। 75 हार्ड का एक चैलेंज डाइट चैलेंज था। उस डाइट चैलेंज में सबको क्या बोला था मैंने, 4 लीटर पानी पीना है। पता नहीं कितनों ने बॉटल रखी है अपने पास या नहीं रखी है। एक स्पेसिफिक अमाउंट की बॉटल आपके पास होनी चाहिए, जैसे this is 1 litre bottle, अब आपके पास भी होना चाहिए कि 700 ml है, 500 ml है या क्या है। इसको 70 टू 80 कर लो यार, एनसीईआरटी में 70 टू 80। हाँ जी, होना चाहिए ना। तो किडनी हमेशा आपकी मदद करने की कोशिश करती है। अगर आपने कम पानी पिया है तो उसकी वजह से वो पानी को बचाएगी, यानी कि यूरिन को कंसंट्रेट करेगी। कंसंट्रेटेड यूरिन, यूरिन मतलब हाइपरटोनिक या हाइपोटोनिक? यस, कंसंट्रेटेड यूरिन मतलब हाइपरटोनिक या हाइपोटोनिक। तो कंसंट्रेटेड यूरिन का मतलब होता है हाइपरटोनिक यूरिन। ये कंसंट्रेशन हो कैसे रही है? With the help of special mechanism, जिसको बोलते हैं काउंटर करंट। काउंटर करंट क्या होता है? काउंटर करंट मतलब ऑपोजिट, ये एक इधर से आ रहा है, एक इधर से आ रहा है, ऑपोजिट डायरेक्शन में कुछ फ्लो कर रहा है, दिस इज काउंटर करंट। ये काउंटर करंट में कौन है? ये काउंटर करंट में दो चीजें हैं, एक मेरा रीनल ट्यूब्यूल है यानी कि लूप ऑफ हेनले, दूसरा मेरा वासा रेक्टा है। अगर आपको याद हो कल हमने डायग्राम बनाया था, कल हमने डायग्राम बनाया था इस तरीके से, ये देखो, ये मेरा लूप ऑफ हेनले था येलो कलर का, और ये रेड कलर का क्या था, वासा रेक्टा। ठीक है, ये येलो कलर का लूप ऑफ हेनले था, रेड कलर का वासा रेक्टा था। ये लूप ऑफ हेनले में कौन फ्लो करता है? Filtrate, descending limb, ascending limb. Vasa recta में कौन फ्लो करता है? ब्लड। एंड ब्लड का डायरेक्शन लूप ऑफ हेनले के फिल्ट्रेट से ऑपोजिट होता है। देख लो, अगर मैं इतने हिस्से की बात करूं तो जब फिल्ट्रेट नीचे जाता है तो ब्लड ऊपर आता है।
इतने हिस्से की बात करूं तो जब फिल्ट्रेट ऊपर जाता है तो ब्लड नीचे आता है। तो हुआ ना काउंटर करंट, हुआ ना काउंटर करंट। तो काउंटर करंट का मतलब है ऑपोजिट इन डायरेक्शन। कौन किसके ऑपोजिट है? ये देखिए, this one is descending limb of loop of Henle, DLOH, descending. This one is, ये कौन सा है? This one is ascending limb of vasa recta, AVR, ठीक है। ये क्या है? Descending limb of vasa recta. देखो मैं लेबलिंग ठीक कर रही हूं कि नहीं कर रही हूं। ये वाला क्या है? Ascending limb of loop of Henle. समझ आ गया? तो तीन काउंटर करंट यहां पर चलते हैं। कितने? तीन काउंटर करंट। पहला काउंटर करंट ये चल रहा है, पहला काउंटर करंट देख लो, between ascending limb of vasa recta and descending limb of loop of Henle. First counter current opposite है, वासा रेक्टा ब्लड ऊपर आ रहा है, फिल्ट्रेट नीचे जा रहा है एलओएच में, ठीक है। सेकंड काउंटर करंट बेटा यहां चल रहा है between ascending limb of loop of Henle and descending limb of vasa recta. Filtrate ऊपर जा रहा है, ब्लड नीचे आ रहा है, बिल्कुल उसके बगल में ही है, नजदीक नजदीक है। दूसरा काउंटर करंट। तीसरा काउंटर करंट कहाँ चल रहा है? इन दोनों के बीच में भी तो काउंटर करंट है, loop of Henle, ascending limb, descending limb, counter current. ये वासा रेक्टा के भी तो दोनों के बीच में काउंटर करंट है, है ना जी। तो three types of counter current they are working here. Counter current means close proximity में कोई दो ट्यूब्स होंगी जिसमें फ्लूइड, कोई भी फ्लूइड हो सकता है, एक में ब्लड है, एक में फिल्ट्रेट है, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है जी। यस, चलिए, ये जो काउंटर करंट मैकेनिज्म है सिर्फ जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में चलेगा। कल हमने किया था juxta medullary nephron stress condition में काम करते हैं, तो ये तो स्ट्रेस कंडीशन में ही कंसंट्रेट करेंगे, ऐसा थोड़ा करते रहेंगे, है ना। जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में चलेगा। This is the mechanism. इस काउंटर करंट में हम लोग मदद किसकी लेंगे? NaCl and urea. NaCl and urea की concentration will increase in medullary interstitium, in medullary interstitium, ठीक है जी। यस, किन दोनों की मदद ले रहे हैं? क्वेश्चन आता है बेटा, NaCl and urea. What is medullary interstitium? समझो, यहां पे मैं बना देती हूं इस तरीके से, ऐसे ही था। ऊपर क्या था? कॉर्टेक्स, नीचे क्या था? मेड्यूला, यही था cortex medulla. What is medullary interstitium? ये मेड्यूला रीजन है, ये इंटरस्टिशियम है। तो हम करेंगे क्या? Purpose is to concentrate urine. Concentration के लिए यूरिन में से पानी निकालना है। तो बेसिक थिंग इज मुझे यूरिन में से पानी निकालना है। कैसे निकालूं? आप क्या करो, इस जगह पर, ये मेडुलरी इंटरस्टिशियम है, इस जगह पर NaCl और यूरिया का कंसंट्रेशन बढ़ा दो। अगर आपने यहाँ पर NaCl का यूरिया और यूरिया का कंसंट्रेशन बढ़ा दिया तो ऑस्मोलैरिटी यहाँ बढ़ जाएगी, तो बगल में से पानी निकलेगा। कहां से? यहां से खूब पानी निकलेगा।
ऑस्मोसिस यही होती है। Osmosis is a movement of water from the region of high concentration to low concentration. अगर आपने बाहर NaCl और यूरिया बढ़ा दिया तो बाहर पानी कम हो जाएगा, तो पानी हाई टू लो आएगा तो हाई टू लो आ जाएगा। अगर यहाँ पे पानी आ गया तो आपका यूरिन कंसंट्रेट, सिंपल सिंपल कर दें। अब सवाल आता है NaCl और यूरिया का कंसंट्रेशन मेड्यूला में कैसे बढ़ाएँ, मेड्यूलर इंटरस्टिशियम में कैसे बढ़ाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर समझना, तो इसको बनाने के लिए एक तो मुझे LOH चाहिए एंड वासा रेक्टा चाहिए। Please focus for next one minute. Okay, हाँ जी, आप जानते हैं ascending limb of loop of Henle, पहले सिर्फ सुन लो बाद में लिखना। Ascending limb of loop of Henle is permeable to only salts. यहाँ से क्या निकलेगा, NaCl निकलेगा, निकल गया। Now this NaCl will be picked up by descending limb of vasa recta. देखिए इसको पिक कर लिया, ये वासा रेक्टा अब NaCl को लेकर आ रहा है, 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 यहाँ तक ले आया। कहाँ तक ले आया, ascending limb of vasa recta तक, और इसने इस NaCl को मेडुलरी इंटरस्टिशियम में छोड़ दिया, छोड़ दिया, इसने इस NaCl को ये बीच की स्पेस में छोड़ दिया। एक काम तो हो गया, NaCl को मेडुलरी इंटरस्टिशियम में हमने बढ़ा दिया, है ना, बढ़ा दिया। साथ ही में, साथ ही में हमने पढ़ा था कलेक्टिंग डक्ट में से यूरिया निकलता है। क्या निकलता है, यूरिया निकलता है। Now this urea also accumulates in the medullary interstitium. ये भी क्या है, इस जगह पर एक्यूमुलेट हो जाएगा। तो हमारे दोनों काम हो गए, NaCl भी मेडुलरी इंटरस्टिशियम में आ गया और आपका यूरिया भी मेडुलरी इंटरस्टिशियम में आ गया। मतलब मेडुलरी इंटरस्टिशियम हाइपरटोनिक हो चुका है, अब इसमें पानी की कमी हो चुकी है, पानी की कमी है तो कहीं ना कहीं से तो पानी आएगा। Now due to this, due to this water will start moving out from descending limb of loop of Henle. बहुत सारा पानी यहाँ से बाहर निकलेगा, बहुत सारा पानी बाहर निकलेगा। पानी निकलेगा तो automatically urine will become concentrated. Filtrate concentrate हो गया ना, पानी निकाल दिया, ये पानी निकला हुआ यूरिन बेटा यहाँ से निकलेगा। और यहाँ पे ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, 1200 मिली ऑस्मोल। इसको मुझे दोबारा बताने की जरूरत नहीं है कि हम 300 से चलते हैं, 400, 600, 800, 1000 and ultimately, ultimately 1200 milli osmole. Urine becomes 4 times concentrated than the blood. लेकिन ये CCM counter current mechanism stress condition में काम करेगा, यानी कि जब पानी की कमी होती है, जैसे कि कल हुई बहुत लोगों में जिन्होंने व्रत रखा। हाँ जी, is this clear? Is this clear?
सिंपल सा चीज है, यहाँ से NaCl निकला, इसको वासा रेक्टा की गाड़ी में बिठा दो, वासा रेक्टा इसको इधर तक लेके आई, इसने इसको यहाँ ड्रॉप कर दिया मेडुलरी इंटरस्टिशियम में, इधर कलेक्टिंग डक्ट से यूरिया आया था, यूरिया भी यहाँ पर इकट्ठा हो चुका है, तो NaCl और यूरिया मेडुलरी इंटरस्टिशियम में बैठे हैं, जिसकी वजह से पानी बाहर आ गया, पानी बाहर आ गया तो urine concentrated. This is counter current mechanism. अब सवाल आता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई एक ऑर्गेनिज्म है, कोई एनिमल ए है, ये खूब नॉनवेज खाता है, मोर प्रोटीन खाता है। अब सवाल आता है कि क्या इसका यूरिन कंसंट्रेटेड होगा या फिर डाइल्यूट होगा? सोचने वाली बात है, यूरिन कंसंट्रेटेड होगा या डाइल्यूट होगा? हाँ जी बताओ। आ रहे हैं बेटा, बता तो दिया, वासा रेक्टा का blood flow opposite to loop of Henle, blood के साथ ही तो सोडियम को लेके आ रहा है, कैसे लाएगा नहीं तो। यस, इस पे कॉन्सेप्ट लगेगा। मोर प्रोटीन का मतलब है मोर यूरिया, जितना ज्यादा प्रोटीन होता है उतना ज्यादा यूरिया बनता है। क्यों मैम ऐसा क्यों होता है? Protein is made up of amino acid, amino acid से ही क्या बनेगा? अमोनिया, अमोनिया से ही क्या बनेगा? Urea, via urea cycle, simple. ठीक है, तो जितना ज्यादा प्रोटीन उतना ज्यादा क्या है? यूरिया बनेगा। जितना ज्यादा urea, that means more urea in medullary interstitium, in medullary interstitium है ना, <coughs> इंटरस्टिशियम, जितना ज्यादा यूरिया उस जगह पर आएगा उतना ही ज्यादा वाटर का रीएब्जॉर्प्शन, जितना ज्यादा पानी रीएब्जॉर्ब होगा उतना ही कंसंट्रेटेड यूरिन। मतलब जो लोग नॉन वेजिटेरियन डाइट ज्यादा लेते हैं उनको पानी भी ज्यादा लेना चाहिए, more water should be consumed, ठीक है, क्योंकि अदरवाइज उनका यूरिन बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड होता जाएगा। ओके, ये बात हो गई। फिर हमने कल किया था लिवर के बारे में, लिवर में से मैंने बोला था यूरिया बनता है। लिवर में क्या होता है? Ammonia, ammonia converts into urea. अब लिवर में ब्लड देने वाली एक वेसल थी, कौन होती है? लिवर को ब्लड जो देती है, दो वेसल्स ब्लड देती हैं, एक तो देती है जिसका नाम है hepatic artery, hepatic artery oxygenated blood देती है, एक है हिपैटिक पोर्टल वेन, याद आया? हिपैटिक पोर्टल वेन पिछले चैप्टर में कराया था। आर्टरी ने ब्लड दिया, वेन ने ब्लड दिया, और एक बाहर भी निकालती है ब्लड, कौन? Hepatic vein. Hepatic vein blood बाहर भी निकालती है। अब सवाल आता है out of hepatic artery, hepatic portal vein and hepatic vein, इन तीनों में से मैक्सिमम यूरिया कहां मिलेगा? मैक्सिमम यूरिया कहां मिलेगा? क्वेश्चन पूछ रही हूं, क्वेश्चन की स्लाइड है ये। पहले मैंने नॉन वेजिटेरियन वेजिटेरियन वाला क्वेश्चन पूछा, अब मैं ये क्वेश्चन पूछ रही हूं। Out of hepatic artery, Hepatic portal vein and hepatic vein, which one will have more urea? Maximum urea किसमें होगा? क्या आर्टरी में होगा, वेन में होगा या पोर्टल वेन में होगा? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत सिंपल। हाँ जी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बेटा। जो लेके जा रहा है ब्लड लिवर में, उसमें थोड़ा यूरिया होगा। यूरिया तो लिवर में बन रहा है, तो जो चीज लिवर से निकल रही है, कौन निकल रही है? हेपेटिक वेन लिवर निकल रही है यूरिया से, लिवर से, तो this one will be having more urea. इन तीनों में से सबसे ज्यादा यूरिया का अमाउंट किसमें मिलेगा? हेपेटिक वेन में। ठीक, तो ये बात हो गई हमारे क्वेश्चंस की। CCM is now done. CCM के बात करते हैं हम हार्मोनल रेगुलेशन ऑफ किडनी करें। हार्मोनल रेगुलेशन ऑफ किडनी, इस हार्मोनल रेगुलेशन के लिए आपको जेएम अपरेटस याद होना चाहिए, जक्स्टा मेडुलरी अपरेटस। इस हार्मोनल रेगुलेशन में हम तीन चीजें पढ़ेंगे। पहला मैकेनिज्म that is रास मैकेनिज्म, दूसरा हम लोग पढ़ेंगे अबाउट एडीएच, नेक्स्ट पेज पे बताऊंगी एडीएच, तीसरा हम लोग पढ़ेंगे ANF. Very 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 important. इस चैप्टर में से अगर क्वेश्चन आएगा, there are very much high chances कि इस हार्मोनल रेगुलेशन में कहां से बनेगा क्वेश्चन, हार्मोनल रेगुलेशन में से बनेगा। रेडी हो? ये रास का राज क्या है? What is रास का राज? रास का राज है, फुल फॉर्म किसी को पता है? रेनिन एंजियोटेंसिनोजन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, है ना। रेनिन रास का राज क्या है? रेनिन एंजियोटेंस, ऐड आ गया, चलो ऐड आने दो, वैसे भी लैग हो रहा है तो अभी आने दो ऐड। हाँ जी आने दो ऐड, कोई बात नहीं। चलिए, रेनिन एंजियोटेंसिनोजन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, इस रेनिन वाले के लिए जेजी अपरेटस तुम्हें दोबारा याद कराऊं, जो स्टार्टिंग में बताया था, कहाँ गया कहाँ गया, यस this नहीं, दिस नहीं, कहाँ गया मेरा जेजी अपरेटस? हाँ जी, जेजी अपरेटस याद है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस, कि कुछ भी गड़बड़ी फिल्ट्रेट में अगर डीसीटी में हुई तो वो किसको पता चल जाएगा? मैक्यूलर डेंसा को पता चल जाएगी। मैक्यूलर डेंसा इंफॉर्मेशन देंगे जेजी सेल्स को, जेजी सेल क्या रिलीज करेंगे? रेनिन। अब बीच में आपको ध्यान दे, यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं दिखा देती हूँ, कुछ और सेल्स भी हैं, इनको लेसिस सेल्स बोलते हैं, इनका कोई फंक्शन क्लियर नहीं है, they are called as lacis cells, their function is not clear. अच्छा, अब जो गड़बड़ी डीसीटी में होगी, दैट गड़बड़ी will be detected by macula densa and information will be given to JG cells. अब देखते हैं कैसी कैसी इंफॉर्मेशन जाती है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं रास का राज। RAAS stands for renin Renin with single N, renin with double N hormone होता है, वो डाइजेशन में हम पढ़ते हैं, बच्चों में प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम होता है रेनिन, प्रोरेनिन के फॉर्म में रिलीज होता है, इन्फेंट्स में होता है। लेकिन हमारे में रेनिन नहीं है क्योंकि हम एडल्ट हो चुके हैं और हमारे में हार्मोन है renin with single N, double N वाला एंजाइम, याद रखना। Renin angiotensinogen, angiotensinogen aldosterone system. देखो इसको समझाने का तरीका मेरा बिल्कुल अलग है, मैं नॉर्मल लिख के नहीं बताती हूँ, मैं पहले आपको प्रॉब्लम बताऊंगी फिर प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगी, ठीक है। पहले हम देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या है, what is the issue. Problem, problem हो सकती है, मान लीजिए आपके ब्लड का प्रेशर क्या है, लो है, ठीक है। प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है ब्लड में पानी की जो मात्रा है वो लो है। प्रॉब्लम हो सकती है ब्लड का जो वॉल्यूम है वो भी कम है, देखो पानी कम होगा तो वॉल्यूम भी क्या होगा, कम होगा, है ना, यस। प्रॉब्लम हो सकती है कि ब्लड के अंदर जो सोडियम आयन है एंड क्लोराइड आयन है ये लो है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। एक और प्रॉब्लम हो सकती है कि जो जीएफआर का अमाउंट है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट है, फिल्ट्रेशन रेट है, वो भी क्या है, लो है। ये सारे प्रॉब्लम एरियाज है। मान लीजिए ब्लड वॉल्यूम कम है, ब्लड का प्रेशर कम है, ब्लड में सोडियम कम है, ब्लड में पानी कम है, आपके जीएफआर का अमाउंट कम है, ये सारी प्रॉब्लम केस में रेनिन चालू होता है। ये सारी चीजें कौन डिटेक्ट कर लेता है? देखो जीएफआर का कम होना कौन डिटेक्ट कर लेगा? मैक्युला डेंसा डिटेक्ट कर लेंगे। मैक्युला डेंसा किसको इंफॉर्मेशन देंगे? जेजी सेल्स को। जेजी सेल्स क्या रिलीज करेंगे? रेनिन रिलीज करेंगे। तो ये सारी चीजें किसने सेंस की? These are sensed by macula densa. Macula densa, macula densa ने सेंस करके इंफॉर्मेशन किसको दी? जेजी सेल्स को दी। जेजी सेल्स ने हार्मोन रिलीज किया जिसका नाम है रेनिन, ठीक है। हम रास के र तक पहुंच चुके हैं, रास के र तक पहुंच चुके हैं। ये रेनिन आया ब्लड में, हार्मोन तो ब्लड में ही आते हैं ना, और कहाँ जाते हैं हार्मोन? हार्मोन तो ब्लड में ही जाते हैं। ब्लड वेसल बना दी मैंने, ठीक है, ब्लड वेसल बना दी। ये रेनिन किस में घुसेगा? ब्लड में। अब ब्लड में एक प्लाज्मा प्रोटीन प्रेजेंट है जिसका नाम है एंजियोटेंसिनोजन। एंजियोटेंसिनोजन ये क्या है? एक प्लाज्मा में बैठा हुआ प्रोटीन है, प्लाज्मा में बैठा हुआ प्रोटीन है। आया कहां से? लिवर ने बनाया। ये लिवर है, लिवर बनाता है और लिवर ने बना के प्लाज्मा में डाल दिया। ये ब्लड वेसल के अंदर ही प्लाज्मा होता है ना। तो हमारे रेनिन भाई साहब आए और इसने, ये रेनिन आए, एक मिनट रुकिए, यस, रेनिन आए और रेनिन ने इसको एक्टिवेट किया। एंजियोटेंसिनोजन, ओजन मतलब इनएक्टिव है, इसको एक्टिवेट करके क्या बनाया? एंजियोटेंसिन। क्या बनाया? एंजियोटेंसिन वन, एंजियोटेंसिन वन। अभी भी ये पूरा एक्टिवेट नहीं हो पाया, होना चाहिए था पर हुआ नहीं। अभी फर्स्ट लेवल पे आया, इसको सेकंड लेवल तक लेकर जाना पड़ेगा। इसको पूरा एक्टिव करते हैं। इसको पूरा एक्टिव करने के लिए हमने किसकी सहायता ली? लंग्स की सहायता ली।
किसकी सहायता ली? लंग्स। ये पिंक कलर के मेरे बढ़िया लंग्स बैठे हैं, ठीक है, left lung right lung, lungs की सहायता ली और लंग्स ने बेटा जी रिलीज किया एसीई। क्या रिलीज किया? मैं इसको इधर प्लेस कर देती हूँ, रुकिए, देख रहा है सबको? यस, पिंक कलर कहाँ गया? हाँ जी, लंग्स ने क्या रिलीज किया? ACE. ACE stands for angiotensin converting enzyme. ऊपर लिख रही हूँ एसीई की full form, angiotensin, angiotensin converting enzyme, converting enzyme. इस एसीई की मदद से अल्टीमेटली एंजियोटेंसिन वन अब कंप्लीटली एक्टिव होके बन चुका है एंजियोटेंसिन टू। ठीक है, ये सब कहां पर हो रहा है? ब्लड में हो रहा है, तभी ये सारा चीजें मैंने ब्लड वेसल में बनाई। तो रास वाले मैकेनिज्म में क्या हुआ? प्रॉब्लम एरिया आया, प्रॉब्लम एरिया को डिटेक्ट किया मैकुला डेंसा ने, इंफॉर्मेशन दी जेजी को, जेजी ने क्या रिलीज किया? रेनिन। रेनिन आया ब्लड में, ब्लड में पड़ा था एंजियोटेंसिनोजन जो कि हमारे लिवर भाई साहब ने बनाया था। एंजियोटेंसिनोजन कन्वर्ट होकर बन गए एंजियोटेंसिन वन, बट बात नहीं बनी और कन्वर्ट करना पड़ेगा और एक्टिवेट करना पड़ेगा। किसकी मदद ली? एसीई की। एसीई किसने बनाया? लंग्स ने, और डाल दिया ब्लड में। इस एसीई से अल्टीमेटली हमने बना लिया एंजियोटेंसिन टू। अब ये एंजियोटेंसिन टू जो है ना, ये सारे प्रॉब्लम को ठीक करेगा। यस, ये जो एंजियोटेंसिन टू है सारे प्रॉब्लम एरिया को ठीक करेगा, ब्लड वॉल्यूम को बढ़ाएगा, बीपी को बढ़ाएगा, पानी को बढ़ाएगा, सोडियम आयन को बढ़ाएगा। कैसे? चमत्कारी है बेटा ये। ये क्या है? चमत्कारी एंजियोटेंसिन टू है। देखते हैं क्या क्या करेगा। सबसे पहला काम, रुको तो सब पतला करते हैं। यस, वर्क नंबर वन, इसने स्टिमुलेट किया, ध्यान से देखना, एड्रीनल कॉर्टेक्स को। एड्रीनल कॉर्टेक्स को बोला भाई तुम एल्डोस्टेरॉन रिलीज कराओ। एल्डोस्टेरॉन रिलीज होगी तो क्या होगी? Conditional reabsorption, conditional reabsorption of sodium ion. Sodium ion DCT और कलेक्टिंग डक्ट में से वापस ले लिए जाएंगे। अगर सोडियम आयन को वापस ले लिया तो सोडियम ब्लड में ठीक हो जाएगा, देखो ठीक हो जाएगा ना। एल्डोस्टेरॉन आ गया, एल्डोस्टेरॉन ने सोडियम वापस ले लिया, तो ये जो प्रॉब्लम है सोडियम ठीक हो जाएगा। अगर सोडियम ठीक हो गया तो बीपी भी ठीक हो जाएगा। BP is very much dependent on sodium, है ना। नमक अगर कम हो जाता है तो बीपी भी कम हो जाता है। तो दो प्रॉब्लम तो ठीक हो गई। प्रॉब्लम के हिसाब से करेंगे, प्रॉब्लम ठीक करनी है हमने, ठीक है। इसने एड्रीनल कॉर्टेक्स को क्या किया? स्टिमुलेट किया, सोडियम आया, सोडियम ने सोडियम, एल्डोस्टेरॉन आया, एल्डोस्टेरॉन ने सोडियम और क्लोराइड को रीअब्सॉर्ब कराया, और इसने क्या कराई? वैसोकंस्ट्रिक्शन।
वैसो कंस्ट्रिक्शन किसकी? इफरेंट आर्टेरियोल की, इफरेंट आर्टेरियोल ई ए की। अगर इफरेंट आर्टेरियोल और छोटा हो जाएगा, प्रेशर और बढ़ जाएगा, प्रेशर और बढ़ जाएगा तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट बढ़ जाएगा, जीएफआर विल इंक्रीज। समझ रहे हो? इफरेंट आर्टेरियोल कंस्ट्रिक्ट हो गए तो प्रेशर बढ़ गया, यही तो है। एक मिनट मुझे पीछे जाके दिखाने दो आपको डायग्राम में। ये देखिए, अगर इफरेंट आर्टेरियोल तुम छोटा कर दोगे तो ब्लड ज्यादा आ रहा है, एग्जिट हो नहीं पा रहा है, इस जगह पे प्रेशर बढ़ा, प्रेशर बढ़ा तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो एक और प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हो जाएगी, है ना, एक और प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो जाएगी। Blood volume is also managed. और ये क्या कराता है, और ये पीसीटी को कहता है कि तुम ना पानी रीअब्जॉर्ब कराओ, वाटर रीअब्जॉर्प्शन भी कराता है। अगर पानी को वापस ले लिया तो ठीक है, blood volume is also restored, blood में पानी वापस आ जाएगा, पानी वापस आ गया, ब्लड वॉल्यूम इज रिस्टोर्ड। पांचों प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिल गया बेटा। पांचों प्रॉब्लम का सोल्यूशन कौन है? R A A S, RAAS, renin angiotensinogen aldosterone system, है ना, रेनिन एंजियोटेंसिनोजन एल्डोस्टेरोन सिस्टम। जितनी जितनी प्रॉब्लम थी सबका सोल्यूशन कर लिया। सोडियम और बीपी के लिए हम लोग एल्डोस्टेरोन को ले आए, पानी के लिए हम लोग ने पीसीटी और जीएफआर की मदद ले ली, सारा प्रॉब्लम सॉल्व। चलिए, ये है हार्मोनल रेगुलेशन। अगला आता है एडीएच। एडीएच बेटा जी काम करता है, it is anti diuretic hormone, anti diuretic hormone. सबसे पहले तो मैं आपको मतलब समझाती हूँ, व्हाट इज डायूरेसिस। डायूरेसिस का मतलब होता है लॉस ऑफ एक्सेस वाटर। अगर बॉडी में से बहुत ज्यादा पानी निकलने लग जाए उसको बोलते हैं डायूरेसिस। एक बेटा आ, हमें डायबिटीज हो जाती है, डायबिटीज इंसिपिडस, उस इंसिपिडस में भी यूरिन के साथ खूब पानी बाहर निकलने लग जाता है और बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। कुछ ऐसे ड्रिंक्स भी हैं जिसको डायूरेटिक्स बोलते हैं, डायूरेटिक्स ड्रिंक जैसे कि चाय, टी, कॉफी, अल्कोहल, इनको पीने से बॉडी में पानी की कमी होती है क्योंकि पानी को बाहर फेंकते हैं, डायूरेसिस कराती हैं। अब पानी को बाहर फेंकने से तो मेरी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी। तो हमारे पास एक हार्मोन है जिसका नाम है एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। ये डायूरेसिस को होने से रोकता है, लॉस ऑफ वाटर को रोकता है। ठीक है, कैसे रोकेगा? सबसे पहले इसको बनाने वाला कौन है? Synthesised by hypothalamus, hypothalamus but released by posterior pituitary. इसको हम एंडोक्राइन सिस्टम में और डिटेल में करेंगे। And released by posterior pituitary.
ठीक है, रिलीज्ड बाय पोस्टीरियर पिट्यूटरी। ये कब रिलीज होता है? जब प्रॉब्लम क्या आएगी, ब्लड की ऑस्मोलैरिटी बढ़ गई, जब ब्लड की ऑस्मोलैरिटी इंक्रीज हो जाएगी, इंक्रीज मतलब मोर देन 300, 300 तो नॉर्मल है, 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर, अगर 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर से ज्यादा हो गई तो बेटा जी ये रिलीज होगा। ऑस्मोलैरिटी ज्यादा मतलब पानी की कमी हो गई, ऑस्मोलैरिटी मतलब सॉल्ट, ब्लड में सॉल्ट बढ़ गए और पानी की क्या हो गई, कमी हो गई, तब इसको सिग्नल मिलेगा। At that time ADH will come. ADH क्या करेगा? एडीएच, एक मिनट रुकिए, इसको मैं साइड पे कर देती हूँ। यस, एडीएच क्या करेगा? It will activate thirst centre, प्यास लगवाएगा क्योंकि पानी की कमी हो रही है ना। एक्टिवेट थर्स्ट सेंटर, जिससे आप एक्सोजीनस इंटेक ऑफ वाटर, पानी पिएंगे, पिएंगे, एक्सोजीनस इंटेक ऑफ वाटर। और क्या होगा बेटा? ADH will stimulate conditional reabsorption of water, पानी को रीअब्सॉर्ब कराएगा। कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर कहाँ होती है कंडीशनल रीअब्सॉर्प्शन? डीसीटी में एंड कलेक्टिंग डक्ट में। अगर एडीएच इस काम में सक्सेसफुल हो गया, पानी को रोकने में सक्सेसफुल हो गया, तो यूरिन कैसा बनेगा? How will be the urine? Yes बताओ। एडीएच के सिक्रीट होने से पानी को हमने बचा लिया, पानी को बचाने का मतलब है यूरिन विल बी कंसंट्रेटेड और डाइल्यूट। हाँ जी, इस केस में पानी को बचा लिया, यूरिन विल बी कंसंट्रेटेड, क्योंकि जब पानी बाहर बह रहा था तो, तो वो तो डाइल्यूट यूरिन था ना, कंसंट्रेटेड मतलब हाइपरटोनिक यूरिन। हम एडीएच की प्रेजेंस में यूरिन को हाइपरटोनिक करें, बिल्कुल सही। हाँ जी, okay, bye bye medical world. देखो सोडियम की रीअब्सॉर्प्शन के लिए हमें रास चाहिए, थोड़ा बहुत पानी भी रीअब्सॉर्ब होता है, बट मेनली वाटर के रीअब्सॉर्प्शन के लिए हमें एडीएच चाहिए, ठीक है। ओनली रास से काम नहीं चलता है, water has to be reabsorbed multiple times in the blood and that is why we require ADH, ठीक है। अब रास से भी क्या हुआ, पानी बचा, सोडियम बचा, एडीएच से भी क्या हुआ, सोडियम बचा। कोई तो इसके ऑपोजिट काम करना चाहिए and that one is going to be ANF. Last one is ANF. ANF is atrial natriuretic factor. Atrial natriuretic factor क्या होता है ये? Atrial natriuretic factor, atria word heart, ये रिलीज, रिलीज होता है हार्ट से। इसका प्रॉब्लम एरिया क्या है? ये प्रॉब्लम एरिया है हाई बीपी। मान लो बॉडी में हाई बीपी चल रहा है तब आएगा। अगर ब्लड में मेरा हाई सोडियम आयन चल रहा है, क्लोराइड आयन चल रहा है, ब्लड में पानी ज्यादा है, हाई ब्लड वॉल्यूम, अगर ब्लड में पानी ज्यादा है, ब्लड में वाटर का कंटेंट क्या है, मोर है, उस केस में रिलीज होगा एएनएफ। और ये एएनएफ क्या कराएगा? देखो मुझे पानी ज्यादा लग रहा है, पानी को फेंकना है, सोडियम ज्यादा लग रहा है, सोडियम को फेंकना है। पानी को फेंकना मतलब डायूरेसिस कराएगा, सोडियम को फेंकना मतलब नाट्रीयूरेसिस कराएगा। समझ रहे हो? एडीएच से उल्टा। एडीएच पानी को बचाता था, रास भी पानी को बचाता था, ये पानी को फेंक रहा है, डायूरेसिस करा रहा है, सोडियम को भी फेंक रहा है, नाट्रीयूरेसिस करा रहा है। यानी कि मैं क्या एक लाइन लिख सकती हूं कि ANF is opposite to RAS and ADH, है ना? दोनों का दुश्मन कौन? एएनएफ। एएनएफ ऑपोजिट काम करता है रास और एडीएच से। हाँ जी, रास और एडीएच पानी बचाते हैं, सोडियम बचाते हैं, यूरिन को कंसंट्रेट करते हैं। ये पानी भी बाहर बाहर है, पानी को कह रहा है जाओ भाई, मतलब यूरिन को क्या कर रहा है? डाइल्यूट। डाइल्यूट मतलब urine is going to be watery, watery मतलब हाइपोटोनिक यूरिन। कैसा यूरिन हो रहा है? हाइपोटोनिक यूरिन हो रहा है। <coughs> ठीक, नाट्रीयूरेसिस मतलब सोडियम कोई बाहर भेज रहा है, पानी कोई बाहर भेज रहा है। यस मेरे बच्चों, so with this we are done with the hormonal control of kidney. सबने कर लिया, एक बार यहाँ से देख लेते हैं। मैकेनिज्म ऑफ कंसंट्रेशन हो चुका है। हाँ जी, रेगुलेशन ऑफ किडनी जस्ट हमने अभी किया है। ये देखिए, कह रहे हैं osmoreceptors in the body are activated by change in the body fluids. ADH की बात कर रहे हैं, अगर ऑस्मोलैरिटी चेंज होगी तो आपके पास ऑस्मोरिसेप्टर्स हैं हाइपोथैलेमस में, वो एक्टिवेट होंगे, एडीएच को रिलीज करेंगे, एडीएच पानी की रीअब्जॉर्प्शन कराएगा एंड डायूरेसिस को रोकेगा, ठीक है, रोकेगा। ADH can also affect kidney function by constrictory effect on blood vessels, this causes increase in blood pressure. पानी की रीअब्जॉर्प्शन के साथ साथ वैसो कंस्ट्रिक्शन करा के ब्लड प्रेशर भी बढ़ाता है, जैसे हमारा रास कर रहा था, ठीक है। In increase in blood pressure आपका जीएफआर भी बढ़ जाएगा। तो एडीएच के दो काम हो गए रास की तरह, ये वैसो कंस्ट्रिक्शन भी कराता है इफरेंट की, जिसकी वजह से अल्टीमेटली आपका वो बढ़ जाएगा, प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है। जेजीए की बात हो गई है, रेनिन एंजियोटेंसिनोजन की बात हो गई है, एएनएफ की बात हो गई है। अब बात करते हैं मिक्चुरेशन की। सब बच्चे इधर आ जाइए। मिक्चुरेशन क्या होता है? वॉइडिंग ऑफ यूरिन। मिक्चुरेशन बेटा क्या होता है? वॉइडिंग ऑफ यूरिन, यूरिन को बाहर निकालना। यूरिन बनाया किसने? Formed by nephron, it is ultimately carried to the bladder. Urine आपने बनाया, यूरिन अल्टीमेटली आप कहां लेके जाते हो? ब्लैडर में। साइमल्टेनियसली होता है। वैष्णवी ने बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है, amazing question. She has asked कि रीअब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन में से पहले कौन सा होता है? फिल्ट्रेशन होने के बाद रीअब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन में से पहले कौन सा होगा? तो बेटा आपका आंसर आएगा simultaneously. Both reabsorption and secretion they are happening simultaneously. It's just हम उसको पढ़ते अलग अलग हैं, पढ़ते अलग अलग हैं, ठीक है। पहले रीअब्जॉर्प्शन पढ़ लिया, फिर सिक्रीशन पढ़ा, एक्चुअली में साइमल्टेनियसली हो रहा होता है। हाँ जी, तो मेरे पास बेटा जी यूरिन बन गया, यूरिन कहां पर आ गया? कलेक्टिंग डक्ट में। जब जब फिल्ट्रेट कलेक्टिंग डक्ट में आता है तभी उसको यूरिन नाम देते हैं, उससे पहले तो फिल्ट्रेट नाम होता है। यहां से कहां पर जाएगा? डक्ट ऑफ बेलिनी। ये बच्चे बहुत पूछते हैं, डक्ट ऑफ बेलिनी क्या है? बहुत सारी कलेक्टिंग डक्ट पहले बेलिनी में खुलती हैं। यहां से कहां पर जाएगा? Minor calyx, sorry yes minor calyx, then जाएगा मेजर केलिक्स। किडनी का डायग्राम खोल लो, किडनी का डायग्राम खोल लो। Then major calyx will open into renal pelvis, ठीक है, रीनल पेल्विस। रीनल पेल्विस आगे किसमें खुलेगी? यूरेटर। यूरेटर आगे किसमें खुलेगी? यूरिनरी ब्लैडर। एंड ब्लैडर से अल्टीमेटली किसमें चला जाएगा? यूरेथ्रा। ठीक है, किसमें चला जाएगा? यूरेथ्रा। दिखा दो किडनी का डायग्राम, कल ही बनाया था। हम्म, हाँ जी, ये देखो नेफ्रॉन, नेफ्रॉन में से कलेक्टिंग डक्ट, कलेक्टिंग डक्ट सारी खुलेंगी, डक्ट ऑफ बेलिनी, बेलिनी बेटा आकर खुल जाएगी आपकी, ये देखो माइनर केलिक्स, ये सारा माइनर केलिक्स है। माइनर केलिक्स के बाद ये मेजर केलिक्स है, मेजर केलिक्स के बाद ये रीनल पेल्विस है, रीनल पेल्विस के बाद यूरेटर, ब्लैडर, ब्लैडर के बाद आपका क्या आ जाएगा? यूरेथ्रा। ठीक, चलिए आ जाइए। अब बहुत ध्यान से सुनना, यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन तब तक स्टोर होगा जब तक एक वॉलंटरी सिग्नल नहीं आता है सीएनएस से। मतलब आपके पास यूरिन रिलीज करने का सिग्नल वॉलंटरीली आएगा सीएनएस से। This signal is initiated by stretching of bladder. ये हमने कल भी बात की थी। ये ब्लैडर के पास क्या मौजूद होते हैं? स्ट्रेच रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं इस तरीके से? Stretch receptor. जब ये ब्लैडर भर जाएगा तो स्ट्रेच रिसेप्टर रिसीव कर लेंगे इस सिग्नल को और भेज देंगे आपके सीएनएस को। ठीक है जी। In response stretch receptor on the walls of bladder send signal to CNS. तो जब बेटा यहां पर यूरिन भर जाएगा, यहां से सिग्नल किसके पास जाएगा? CNS. CNS will pass a motor message to initiate contraction of the smooth muscle of bladder. अब इन्होंने नाम नहीं बताया, मैंने आपको नाम बताया था मसल ऑफ ब्लैडर का क्या नाम है? डेट्रूसर मसल। क्या नाम है बच्चों? डेट्रूसर मसल। जिसकी वजह से अब सीएनएस ने सिग्नल भेजा, उसने बोला कि ब्लैडर को क्या किया जाए? कॉन्ट्रैक्ट किया जाए, और स्फिंक्टर को क्या किया जाए? रिलैक्स किया जाए। याद है यहां पर दो स्फिंक्टर लगाए थे, कल वाला है इसीलिए लिख नहीं रही हूं। ये वाला इंटरनल स्फिंक्टर है, यस, ये वाला इंटरनल स्फिंक्टर है और ये वाला एक्सटर्नल स्फिंक्टर है। I N T internal, internal वाला क्या होगा? इनवॉलंटरी, और ये वाला क्या होगा? वॉलंटरी। तो ब्लैडर भरा, भरने के बाद स्ट्रेच रिसेप्टर स्ट्रेच हुए, उन्होंने सिग्नल भेजा कहां? सीएनएस पे। सीएनएस से मैसेज आया कि ब्लैडर को क्या करो, हाँ जी कल लिखा था हमने, ब्लैडर को क्या करेंगे? ब्लैडर को करेंगे कॉन्ट्रैक्ट है ना, और स्फिंक्टर को क्या करेंगे, रिलैक्स। जैसे ही हमने ये काम किया, यूरिन बाहर। अब यूरिन कितना बाहर आता है एक दिन में? एक दिन में डेढ़ litre, one to one point two litres, one point five litre. <laughs> So this process is called as micturition and ये एक न्यूरल मैकेनिज्म है, इसको हम बोलते हैं मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स। जो बच्चे ट्वेल्थ की भी तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आपके फाइव मार्क्स में बोर्ड्स में भी आ सकता है। So adult human secretes one to one point five litre of urine per day. एक सौ अस्सी लीटर रीअब्जॉर्प्शन जीएफआर बनता है और डेढ़ लीटर आपका यूरिन बनता है पर डे। ऑब्वियसली बात है, urine is light yellow in colour, slightly acidic. अब क्वेश्चन आता है यूरिन का कलर येलो क्यों है? Why urine is yellow in colour? Because of a pigment and that pigment is called as urochrome. क्या बोलते हैं उस पिगमेंट को बेटा? यूरोक्रोम। ठीक है, चलो यूरिन का पीएच कितना है? 6.0, that means slightly acidic, 7 neutral होता है ना। On average 25 to 30 gram of urea is excreted out per day. Very ये ये वैल्यूज है बेटा, 180, 125 और ये 1 टू 1 लीटर, 1.5 लीटर, सारी वैल्यूज है, एज इट इज आएंगी कि एक दिन में कितना, अरे एक दिन में कहाँ गए, एक दिन में कितना यूरिया बाहर आता है, that is 25 to 30 ग्राम। बहुत सारी कंडीशन बेटा जी आप यूरिन को देखकर चेक कर सकते हो। आपको याद होगा, याद क्या, बहुत सारे लोग टेस्ट कराते हैं, जो पैथ लैब में टेस्ट होता है, डॉक्टर लिखते हैं, ब्लड टेस्ट भी लिखते हैं, समटाइम्स यूरिन टेस्ट भी लिखते हैं, लिखते हैं है ना, ब्लड टेस्ट भी लिखते हैं, यूरिन टेस्ट भी लिखते हैं। आप यूरिन में पस सेल्स देखते हो, यूरिन में ग्लूकोज देखते हो, यूरिन में पानी देखते हो, यूरिन में ब्लड देखते हो, इससे कितनी सारी बीमारियों का डायग्नोसिस होता है, है ना। It's a diagnostic method, urine test is a conventional diagnostic method. तो ये क्या कह रहे हैं, यूरिन टेस्ट को हम क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए यूज करते हैं। जैसे अगर यूरिन में मिल जाए ग्लूकोज, अगर ग्लूकोज यूरिन में मिले उस कंडीशन को बोलते हैं ग्लाइकोसयूरिया। अगर ketone bodies, ketone bodies urine में मिले उस कंडीशन को बोलते हैं कीटोन्यूरिया। अगर ज़ैंथीन यूरिन में मिल जाए इसको बोलते हैं ज़ैंथीन्यूरिया, ज़ैंथीन्यूरिया। अगर मान लीजिए हीमोग्लोबिन यूरिन में मिल जाए, हीमोग्लोबिन्यूरिया, हीमोग्लोबिन्यूरिया, ठीक है। अगर ब्लड यूरिन में मिल जाए हिमैटयूरिया, हिमैटयूरिया। अगर एल्ब्यूमिन मिल जाए एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन्यूरिया, ठीक है। अब इन दोनों को जरा ध्यान से देखो, किनको, इसको, that is glycosuria and ketonuria. ये दोनों आपको, ये दोनों कंडीशंस किस केस में दिखाई देती हैं? If the person is suffering from diabetes mellitus.
यस, अगर आपको डायबिटीज चेक करनी हो, शुगर वाली डायबिटीज मेलिटस में, ऑब्वियसली शुगर ज्यादा हो गई, ग्लूकोज बेटा जी इतना ज्यादा हो गया कि यूरिन में आ गया है, इस, इसके लिए बेटा जी यहाँ से डायग्नोज हो जाता है, yes this person is suffering from diabetes mellitus, glycosuria and ketonuria. यार याद हो गया। चलिए <coughs> तो ये बात हो गई हमारे कुछ डिसऑर्डर की, इन्होंने ज्यादा डिसऑर्डर नहीं बताए, बाकी लास्ट में दिए हुए हैं। यहाँ पर फोकस कीजिए, कुछ और ऑर्गन्स भी हैं, कुछ और ऑर्गन्स भी हैं जो कि एक्सक्रीशन में रोल प्ले करते हैं। मैंने बता दिया, मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स भी बता दिया। एक्सेसरी ऑर्गन्स बेटा जी कौन कौन से हैं? लंग्स, लंग्स में से तो भी तो CO2 excrete होता है, आपका स्वेट, पानी, NaCl, acids secrete होते हैं, आपका सीबम, ऑयल, ठीक है जी, saliva, these are also excretory structure. अब किस में से क्या एक्सक्रीट हो रहा है यहां ध्यान दो, डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम एनसीईआरटी, इसमें बाहर से आ ही नहीं सकता। पहला लंग्स, लंग्स बेटा जी CO2 remove करते हैं, कितना? 200 ml पर मिनट, बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू है, इसको भूल नहीं सकते हैं, that is 200 ml पर मिनट, ठीक है। बहुत सारा पानी भी लंग्स के साथ जाता है। नेक्स्ट चीज, liver the largest gland secretes bile containing substance like bilirubin, biliverdin, cholesterol, hormones, vitamins and आपका साथ में ड्रग्स। तो लिवर में से क्या क्या सिक्रीट हुआ? ये सब सिक्रीट हुआ, ठीक है। डाइजेस्टिव है sweat and sebaceous gland. Sweat तो समझ गए पसीना, सिबेशियस मतलब oil glands, sebaceous are the oil glands. ये क्या सिक्रीट करते हैं? Can eliminate certain waste. Sweat में से बताओ, पसीना तो सबने अपना टेस्ट किया है, नमकीन होता है पसीना, है ना, स्कूल में खेलते हैं ऐसे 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 करके कई बार गलती से मुंह में चला जाता है तो नमकीन टेस्ट आता है, उसमें NaCl present है और यूरिया भी होता है स्वेट में, लैक्टिक एसिड मौजूद है। तीन चीजें, NaCl, urea, lactic acid. हाँ जी, वैसे तो स्वेट का काम है बॉडी को ठंडा रखना, बट ये टॉक्सिक वेस्ट भी तो रिमूव कर रहा है, पानी भी रिमूव कर रहा है, टॉक्सिक वेस्ट भी रिमूव कर रहा है, है ना। चलिए अगला आ जाता है, अगला आ जाता है सेबेशियस ग्लैंड। सेबेशियस यानी कि ऑयल ग्लैंड, जिनकी स्किन बहुत ऑयली होती है, ऑयल निकलता है। स्टेरॉल्स हैं, हाइड्रोकार्बन्स हैं, वैक्स हैं जो कि यहां से निकलते हैं, एंड प्रोटेक्टिव ऑयली कवरिंग बनाता है ऑयल। आपको पता है small amount of nitrogenous waste is eliminated from saliva too. तो हमने किस किस का एग्जाम्पल किया? किडनी के अलावा लंग्स, पानी और CO2 remove कर रहे हैं, liver, bilirubin, biliverdin, cholesterol, drugs, vitamins, इन सबको रिमूव कर रहा है। आपका सल, स्वेट, स्वेट में पानी, यूरिया, लैक्टिक एसिड रिमूव हो रहा है। सीबम यानी कि ऑयल, ऑयल में स्टेरॉल्स, हाइड्रोकार्बन्स एंड आपके वैक्सेस रिमूव हो रहे हैं। और सलाइवा, सलाइवा में से भी नाइट्रोजनस वेस्ट निकलता है। तो पांच चीजें हो गई है ना, साथ में लिवर भी ऐड कर लो यहाँ।
एक दो तीन चार पांच, yes liver is also added. याद हो गया, मेरे साथ साथ याद, याद हो गया होगा। हाँ जी, नेक्स्ट आता है disorder, the last part that is disorder. देखिए बेटा, यूरिन किडनी का काम है यूरिया को बाहर फेंकना। किडनी का क्या काम है? यूरिया को बाहर फेंकना। अगर ये काम ना कर पाए तो बॉडी में यूरिया बढ़ जाएगा, ब्लड में यूरिया बढ़ जाएगा ना। ब्लड में मुझे ज्यादा यूरिया नहीं रखना, किडनी के द्वारा भी भेजना है। लेकिन अगर किडनी फेल हो जाए, खराब हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए, तो ब्लड में यूरिया बढ़ जाएगा, उस कंडीशन को बोलते हैं यूरेमिया। तो due to malfunctioning of kidney there is accumulation of urea, उसको बोलते हैं यूरेमिया। ठीक है जी, यूरेमिया एक अच्छी चीज नहीं है। ब्लड में टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी, टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी तो फंक्शनिंग डिफिकल्ट हो जाएगी, बाकी ऑर्गन्स को इंपैक्ट आएगा। उस केस में अगर बंदे की किडनी फेल हो जाए तो वो किसका मदद लेता है? आर्टिफिशियल किडनी की मदद लेते हैं। किसकी मदद लेते हैं? आर्टिफिशियल किडनी की मदद लेते हैं। आर्टिफिशियल किडनी क्या है? ये यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये कोई आदमी है, ये आर्टिफिशियल किडनी की मदद ले रहा है। यहां से हम इसका ब्लड निकालेंगे फिल्टर करने के लिए और डायलाइजिंग मशीन में डालेंगे। ठीक है, आर्टिफिशियल किडनी को ही क्या बोला जाता है? हेमोडायलिसिस। हेमोडायलिसिस। इस आर्टिफिशियल किडनी में सेलोफेन की ट्यूब्स प्रेजेंट है। देखिए, ये देखिए, नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन, सेलोफेन की ट्यूब्स प्रेजेंट है, विच इज सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। और यहां पर सारा फ्लूइड है, ये भरा हुआ पूरा डायलाइजिंग फ्लूइड से। ठीक है, डायलाइजिंग फ्लूइड से भरा हुआ है, ये सारा डायलाइजिंग फ्लूइड है। समझ लो कॉन्सेप्ट, एक बार ये कॉन्सेप्ट समझ लिया सब आ जाएगा आपको। हाँ जी, तो ब्लड हमने निकाला, जब ब्लड निकाला <coughs> तो ब्लड में हमें हेपरिन ऐड करना पड़ेगा, है ना। क्या ऐड करना पड़ेगा? हेपरिन, जो कि ब्लड को कोआगुलेट नहीं करने देगा। हेपरिन हमने ऐड किया, रेडियल आर्टरी से या किसी आर्टरी से हमने ब्लड निकाला। अभी इसके ब्लड में यूरिया मौजूद है, मानते हो? यस, अभी इसके ब्लड में यूरिया प्रेजेंट है। इस आर्टिफिशियल किडनी का काम ही यूरिया रिमूव करना है। तो हमने एक टेक्निक लगाई, हमने यहाँ पे ऐसे कॉइल ट्यूब रख दी। ये जो कॉइल ट्यूब है ये किसकी बनाई? सेलोफेन की बनाई। किसकी बनाई? सेलोफेन मेम्ब्रेन की बनाई, जो कि सिलेक्टिवली परमिएबल है, जो कि क्या है? सिलेक्टिवली परमिएबल है। और हमने बाहर डायलाइजिंग फ्लूइड डाल दिया। ये जो मैंने ऑरेंज कलर का डाला है, this one is dialysing fluid. ये जो डायलाइजिंग फ्लूइड है ना, बिल्कुल सेम ब्लड जैसा रखा है, same as blood plasma except बिल्कुल सेम ब्लड जैसा रखा है एक्सेप्ट यूरिया। बहुत चालाक है हम लोग, हमने इस डायलाइजिंग फ्लूइड में सेम ऑस्मोलैरिटी रखी है ब्लड के जैसे, एक चीज गड़बड़ रखी है, यूरिया नहीं डाला। लैब में बनाया ना इसको, इसको बिल्कुल लैब में बनाया। अब देखो क्या तिगड़म लगता है। हाँ जी, ये देखिए, इधर आके बताती हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिए। ब्लड मैंने लिया, हेपरिन डाला और blood is now flowing through the close tube. Blood के अंदर तो क्या है, यूरिया, बाहर यूरिया जीरो, ब्लड में यूरिया मौजूद, तो urea will flow from, urea will flow from high concentration to low concentration. Yes, तो ब्लड में जो यूरिया है वो यूरिया डायलाइजिंग फ्लूइड का पार्ट बनता जाएगा, high concentration to low concentration होता जाएगा। अब डायलाइजिंग फ्लूइड में यूरिया ऐड हो रहा है, इस यूज्ड डायलाइजिंग फ्लूइड को बाहर निकाल देंगे, इस यूज्ड डायलाइजिंग फ्लूइड को बाहर निकालते जाएंगे और नया वाला इन्फ्लक्स करते जाएंगे, जो यूज हो रहा है उसको बाहर निकालते जाएंगे। तो जैसे जैसे ब्लड अब यहां से मूव करके यहां तक पहुंचेगा, now the blood will be without urea. ठीक है, अब ये ब्लड बेटा जी बिना यूरिया के होगा। फिर इसको बॉडी में दोबारा डाल दे, डाल दिया जाएगा एंटी हेपरिन डाल के, एंटी हेपरिन का ट्रीटमेंट देंगे and then we will put it back into the body. हमने ब्लड को बाहर लिया, डायलाइजिंग मशीन में डाला, यूरिया निकाला, यूरिया निकाल के वापस से उस बंदे में डाल दिया। This is your artificial kidney, basic form में, बिल्कुल बेसिक फॉर्म में ये आपकी आर्टिफिशियल किडनी है। ध्यान दो, यहां पर लिखा हुआ है ब्लड को ड्रेन किया from convenient artery, dialysing unit में डाला, एंटीकोएगुलेंट डाला that is heparin, इसमें हमने सेलोफेन ट्यूब का यूज किया और साथ में डायलाइजिंग फ्लूइड लिया। ठीक है, बिल्कुल सेम प्लाज्मा की तरह लिया एक्सेप्ट नाइट्रोजनस वेस्ट, यानी कि एक्सेप्ट किसकी बात कर रहे हैं, यूरिया की बात कर रहे हैं। The porous cellophane membrane of the tube allows passage of molecule based on concentration gradient. कौन मूव करेगा? Nitrogenous waste. कैसे मूव करेगा? High concentration to low concentration. Blood हमारा प्योर हो चुका है, फिर उसमें एंटी हेपरिन डालेंगे एंड उसको वापस बॉडी में डाल देंगे। तो जितना डैमेज है किडनी में उस हिसाब से हमें डायलिसिस का फ्रिक्वेंसी डिसाइड करना पड़ता है। कुछ लोग महीने में एक बार डायलिसिस के लिए जाते हैं, कुछ हफ्ते में दो बार जाते हैं, कुछ डेली जिनको डायलिसिस कराना पड़ता है। So that depends upon the damage. ठीक है, अब अगर इस टाइप का डैमेज चलता रहेगा, ज्यादा डैमेज है, तो डायलिसिस पे कुछ समय तक रहा जा सकता है, but this is not a permanent solution. ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्पररी है, क्योंकि इसमें डिपेंडेंसी बहुत है हॉस्पिटल के ऊपर, डायलिसिस के ऊपर। What is the permanent solution? अगर कोई तुमसे पूछे परमानेंट सोल्यूशन क्या है, किडनी ट्रांसप्लांटेशन। क्या है परमानेंट सोल्यूशन? आपको किसी मैच होने वाले डोनर की किडनी लेनी पड़ेगी, ट्रांसप्लांट करानी पड़ेगी। ठीक है, यस, लेकिन उसी की किडनी ट्रांसप्लांट कराई जाती है जिससे हमारी H L A typing match होती है। लेकिन अगर हम किसी और की किडनी लेते हैं ना <coughs> किसी और की किडनी लेते हैं तो बॉडी जनरली एक्सेप्ट नहीं करती। बॉडी में हमें क्या देने पड़ते हैं? इम्यूनोसुप्रेसेंट्स। इम्यूनो सुप्रेसेंट्स देने पड़ते हैं। ये जो इम्यूनोसप्रेसेंट्स हैं, यस, क्या कोई बता सकता है कहाँ से है, क्या नाम है इनका? एनी नेम? आपको मैंने ह्यूमन हेल्थ में भी कराया है, माइक्रोब्स में भी कराया है, बताओ इम्यूनोसप्रेसेंट का नाम। हम्म, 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 हम्म। एंटी हेपरिन इसलिए लिया सृष्टि बेटा जी क्योंकि मैंने बाहर हेपरिन, बॉडी के पास तो अपना हेपरिन है, हम उसे आर्टिफिशियल हेपरिन नहीं दे सकते। बॉडी के पास अपना हेपरिन है, मैंने ब्लड को बाहर निकाला तो मैंने आर्टिफिशियल हेपरिन दिया, अब मैं ब्लड को वापस चढ़ाने से पहले उस हेपरिन के इफेक्ट को खत्म भी तो करूंगी। कुछ भी आर्टिफिशियल बॉडी को नहीं देना मुझे। अगर मैंने बाहर से हेपरिन डाला तो बाहर से उसको खत्म भी करना है, इस वजह से एंटी हेपरिन दिया। हाँ जी, that is very good, cyclosporine है, साइक्लोस्पोरिन है। तो इम्यूनिटी को सुप्रेस करने के लिए जो रेसिपिएंट है उसको साइक्लोस्पोरिन ए दिया जाता है कुछ समय के लिए, ताकि बॉडी रिजेक्ट ना करे। तो किडनी सिर्फ आईफोन खरीदने के लिए नहीं बेची जाती है, किडनी बेची नहीं जाती, किडनी डोनेट की जाती है। There are, uh, many donors and कई बार घर परिवार में ही कोई अपनी एक किडनी डोनेट कर देता है, बड़ा जेस्चर है। Uh, you know you can survive on one kidney also. तो अगर कभी परिवार में किसी की दोनों किडनियां डैमेज हो जाए, जनरली कोई पर्सन आके अपनी एक किडनी दे देता है and they both then keep on surviving on one kidney, है ना। चलिए अगला आता है रीनल कैलकुलाई। किडनी में स्टोन हो जाना is renal calculi. Insoluble mass of oxalates etcetera formed within the kidney. बहुत पेनफुल कंडीशन है, बहुत पेनफुल। ये स्टोन्स बेटा जी यूरेटर में भी हो सकते हैं, जब जब यूरिन फ्लो करेगा बहुत दर्द होती है, किडनी में भी हो सकते हैं और मूव करते रहते हैं। इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छे से काम करती है, यूजुअली पीपल टेक। देन आता है ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस। आइटिस, आइटिस का क्या मतलब है? इन्फ्लामेशन। किसकी inflammation? Glomerulus. Inflammation of glomeruli of the kidney, that is glomerulonephritis. हाँ जी <coughs> कोई बात नहीं। जम्मू जम्मू अम्मू कह रहे हैं आज बहुत लैग हो गया। बेटा मैंने आपको बताया बड़े बड़े देशों में ना बड़ी बड़ी क्लासेस में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। अब या तो मैं क्लास बंद करके चली जाती, ये एक दो सेकंड के बीच में लैग के हर कुछ मिनट के बाद एक दो सेकंड का होता है, माइक्रो सेकंड का होता है, या फिर हम आज ही इसको कंप्लीट करते ताकि हम कल इसका, परसों इसका डीपीपी कर पाए। कल मैं नया चैप्टर शुरू कर रही हूँ, मस्कुलर सिस्टम, लोकोमोशन का पहला हिस्सा मस्कुलर सिस्टम। आज आपकी अटेंडेंस उतनी नहीं थी जितनी होनी चाहिए। अगर मुझे अटेंडेंस कल नहीं लगी तो I will stop this series. बेटा मैं आपके लिए पढ़ा रही हूँ, मैं किसी और you know मैं free of cost, I don't want कि मैं अपनी एनर्जी वेस्ट करूं कैमरे से। अल्टीमेटली तो मैं कैमरे से बात कर रही हूँ, अगर उसको कोई सुनने वाला ही नहीं है तो फिर क्या फायदा आने का, है ना। तो I will see कि आप लोग कल आते हैं या नहीं आते हैं, अदरवाइज कल की क्लास आखिरी क्लास होगी, फिर उसके बाद हम क्लास नहीं लेंगे। वील सी, हमारा प्लस आइकॉनिक तो चल ही रहा है, प्लस पे तो सीरियस बच्चे आते हैं सारे, तो मैं उन्हीं को पढ़ा लूंगी। आप लोग तो फ्री में पढ़ रहे हो, फ्री में पढ़ने वालों को एक्चुअली वैल्यू नहीं होती ना। प्रॉब्लम ये है, पैसा ना दिया हो तो वैल्यू नहीं पड़ती है, आपको समझ नहीं आ रहा, इसी के लिए बच्चे लाखों रुपए दे चुके हैं ऑफलाइन में, है ना। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है तभी आपको वैल्यू नहीं पड़ रही है। इसी वजह से एक दिन आएंगे, दूसरे दिन लगेगा अरे इसमें से तो पेपर ही नहीं आना। क्या बच्चों को पता था कि आज वाले लेक्चर में से पेपर नहीं आएगा? पेपर तो आज वाले में से ही आना था, आज वाला टिपिकल था सारा पोर्शन, बट फिर भी फिर भी है ना बेटा, अगर आप सिर्फ थ्री डी के लालच से आ रहे हैं तो मत आइए। थ्री डी देखने का मौका तो सर्जन को लाइव मिल जाएगा, सब पूरा कटवट करके सर्जरी करते वक्त सब कुछ अच्छे से दिखेगा। My purpose of showing that was only to increase your interest in the subject, not to invite you or something कि देखने आओ, पढ़ने आइए, neet क्रैक करने आइए। समय बहुत कम है, जेई का नोटिफिकेशन आ चुका है, आपका कभी भी आ सकता है। फिर उसके बाद वही वीडियो में जो बनाना पड़ेगा, मैं बनाने भी वाली हूँ, है ना, कि neet के अलावा कौन सा फॉर्म भरे, भरना पड़ेगा ना, neet तो क्रैक नहीं होगा, उन्हीं के लिए तो फॉर्म भरने पड़ रहे हैं कि ये भी भर लो, नर्सिंग का भी भर लो, पैरामेडिकल का भी भर लो, क्योंकि बच्चों का neet तो क्रैक नहीं होगा। इस एटीट्यूड से तो नहीं होगा। The attitude that you want, that you need is consistency. No matter वाला एटीट्यूड चाहिए कि कुछ हो जाए मैं आऊंगा। क्या हार्ड चैलेंज, कुछ भी हार्ड नहीं है यार, आप कुछ कर ही नहीं रहे ना, आप क्लास का चैलेंज पूरा करते हैं ना आप रिवीजन का चैलेंज पूरा करते हैं, डाइट और फिजिकल तो बहुत दूर की बात है, मेंटल तो किसी ने सोचा नहीं होगा। This is not how you you know get selected. ये ये टॉपर्स का एटीट्यूड नहीं है, ये टॉपर्स का टाइम टेबल भी नहीं है। जो टॉपर ये जो आदमी जो बच्चा ये सोच रहा है कि सिर्फ ब्रीदिंग की पहली क्लास, बॉडी फ्लूइड्स की पहली क्लास, एक्सक्रीशन की पहली क्लास में से सवाल आएगा, उस बच्चे से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है, है ना। और जो बच्चा वैल्यू नहीं कर रहा है उस बच्चे से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। मेरी रिक्वेस्ट है सब बच्चों से, आप कहीं भी पढ़ते हैं, ऑफलाइन, ऑनलाइन, विच प्लेटफॉर्म, सब अच्छा पढ़ा रहे हैं, जहां से आपको अच्छा समझ आता है एटलीस्ट वहां जाकर क्लास लगाइए। यहां से नहीं आता कहीं और से आता है, जाओ वहां जाकर लगाओ, लेकिन समय बर्बाद मत करो। आपको समझ नहीं आ रहा, जैसे ही बेटा दिसंबर खत्म हुआ ना, जनवरी में एंट्री लेते ही अचानक से you will be awakened कि ये क्या हो गया, टाइम तो खत्म हो गया, मैंने तो कुछ पढ़ा नहीं है। जनवरी आते ही बेटा अचानक से सारा रियलाइजेशन हो जाता है कि मैंने तो अपने छह महीने, मैंने तो अपना सारे दो साल वेस्ट कर दिए, अब क्या करूं, अब क्या करूं, अब कैसे करूं। तो please do not let that condition come. 70-80% portion अभी डन करो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों का, तब जाकर सिलेक्शन होगा। ऐसे थोड़ा होता है कि अभी बिल्कुल रिलैक्स घूम रहे हैं, मजे कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, सीरियसली नहीं ले रहे हैं, एक चैप्टर का आधा हिस्सा पढ़ लिया, आधा नहीं पढ़ा, रिवीजन कर ली, चैप्टर नहीं पढ़ा, चैप्टर पढ़ लिया तो रिवीजन नहीं करी, रिवीजन कर ली तो एनसीईआरटी नहीं पढ़ा, ऐसे नहीं होता है। You have to get serious now. If you are not planning to become serious तो आपके लिए वीडियो आ जाएगा कि ये फॉर्म भर ले, आज ही बना दूंगी, पक्का कह रही हूँ, आज ही बना दूंगी, जाके देख लेना कि neet के अलावा कौन से फॉर्म भरे, क्योंकि वही आपको भरने पड़ जाएंगे अगर आपने इसकी तैयारी नहीं की। क्या आप डॉक्टर से कम में सेटल होना चाहते हैं? Do you want to get settled? मैं वो वीडियो क्यों नहीं बनाती हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती मेरे बच्चे सेटल हों, लेकिन आपकी कंडीशन देख के मुझे लगता है आपको वही चाहिए, आपका तो ये हो ही नहीं पाएगा क्योंकि वो तो एक लाख बच्चे कौन है।
आज जो वीडियो आएगा उसको देख लेना, क्योंकि आप लोगों से ये नहीं हो पाएगा। आप लोग फिर उसी की तैयारी करिए, वो तो हो ही जाएगा। neet की तैयारी थोड़ी बहुत की हुई है तो बाकी पेपर तो तुम निकाल लोगे। मैं ये नहीं कह रही कि वो वो चीजें बेकार है, बहुत अच्छी चीजें हैं, उसमें भी रिक्वायरमेंट है, and if you have interest then pursue them, but if your interest was becoming doctor, why to settle for less when you have time, you have you have good teachers, you have every time in your hand. Time is selection बेटा, अभी टाइम आपके हाथ में है। आज से दो महीने के बाद ये हाथ से निकल चुका होगा, रेत की तरह बिल्कुल टाइम निकल चुका होगा। फिर मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगी, कोई और क्रैश कोर्स भी कुछ नहीं कर पाएगा, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। क्रैश कोर्स में क्रश हो जाता है वो जिसने डिटेल नहीं पढ़ा। डिटेल नहीं पढ़ के जाओगे, क्रैश, कोई क्रैश कोर्स हो जाए क्रश हो जाओगे। क्रैश कोर्स फायदेमंद उनके लिए जिन्होंने पहले पढ़ रखा है। तो अब तुम डिसाइड कर लो तुम्हें क्या करना है, neet का फॉर्म भरना है या बाकी वाले भरने हैं। बाकी वालों की लिस्ट भी आज आ जाएगी, बहुत शौक से देखिएगा उसको और भर भी दीजिएगा, क्योंकि इस एटीट्यूड से तो यही हो पाएगा, ये नहीं हो पाएगा। ठीक है, डिसाइड प्रॉपरली। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना। साथ ही में बेटा स्पेशल क्लास वीक चालू होने वाला है फोर्थ से। मैं इसकी डीपीपी, इसका पीवाईक्यू, इसका माइंड मैप इस स्पेशल क्लास में कराने वाली हूँ। लिंक मैंने पिन कर दिया, फोर्थ को मेरी स्पेशल क्लास है। ठीक है, make sure that you are enrolling. And in classes में पोल की पोल बेस्ड फॉर्म में हम करेंगे, लाइव इंटरेक्ट करेंगे, डाउट्स पूछ सकते हैं आप। साथ ही में एक क्रैश कोर्स शुरू हो चुका है ऐप पर, फास्ट ट्रैक कोर्स है, अमेजिंग टीचर्स हैं, आप लोग जाकर Subscription ले सकते हैं। न्यू एनएमसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग है, seep live कोड लगाना है एंड ले लेना है। And UAITS is already live, UAITS में एनरोल कर लो। Unacademy की ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज चल रही है, offline and offline, offline and online दोनों मोड्स में प्रेजेंट है। कोड लगा दीजिएगा मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए seep live। बाकी जो मैंने बताया है उसका आंसर मुझे देख लेना, मुझे कमेंट्स में दे देना। neet क्रैक करना है या दूसरे फॉर्म भरने हैं मुझे बता देना। डॉक्टर बनना है या कुछ और बनना है? अगर आपका ड्रीम डॉक्टर बनना नहीं है फिर नहीं मैं बोलूंगी, बिल्कुल आपका जो ड्रीम है वो करिए, but if your dream is becoming is to become doctor तो आप ठीक नहीं कर रहे हैं बेटा। अपने दिल से हाथ, अपने दिल पे हाथ रख के पूछो, am I doing right और रॉन्ग? आपके पास खुद जवाब आ जाएगा। मुझे पूछने की, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, मैं तो आपके कमेंट्स भी नहीं पढ़ रही हूँ अभी। अपने आप से पूछो, अपने आप से डिसाइड करो एंड मुझे कमेंट्स में लिख कर जाना क्या बनना चाहते हो और उसके लिए क्या आप ठीक कर रहे हैं अभी तक या नहीं। ये दोनों चीज़ें सच सच लिख के जाना। I will read your comments and then accordingly we will schedule tomorrow's class. अगर मेरी क्लास में ज़्यादा बच्चे दूसरे वाले हुए तो ठीक है, हम कल की क्लास नहीं लेंगे। अगर मेरी क्लास में ज़्यादा बच्चे डॉक्टर वाले हुए तभी कल की क्लास होगी, नहीं तो कल की क्लास नहीं होगी। कमेंट्स का नंबर डिसाइड करेगा कि क्लास होगी या फिर नहीं होगी, क्योंकि मैं भी कैमरे से बातें कर करके कितनी कितनी देर तक अपने गला खराब कर लूंगी। आपको तो पता ही है, my my throat is already compromised. मुझे तो डॉक्टर ने मना किया हुआ है, but still I am speaking. मैंने बोला कि मेरा प्रोफेशन है, मैं उसे छोड़ ही नहीं सकती, है ना, तो फिर मैं भी डॉक्टर की बात सुन लेती हूँ। Let me save my throat and you also save your time by enjoying. Enjoy करिए, दूसरा फॉर्म भर लेना, आज वीडियो आ जाएगा, देख लेना अच्छे से। ठीक है जी, चलिए, thank you guys, take care and bye bye.